बेटा welcome, जय CLC. आज अपन Math-Chem का जो पेपर नंबर 12 है उसको बच्चों स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और बच्चों इस पेपर के अंदर आपके पास जो चैप्टर्स कवर किए गए हैं वो है बच्चों सेट, रिलेशन एंड फंक्शंस, ठीक है। बच्चों यहां से आपका JEE मेंस के अंदर कम से कम एक सवाल आपका है ना इस टॉपिक से आपका ऑलवेज हमेशा बच्चों आता ही है अपने पास, ठीक है ना। तो बच्चों माइसेल्फ प्रदीप ताखर और आज मैं इस पेपर का डिस्कशन बच्चों स्टार्ट कर रहा हूं, ठीक है। सो let's start. पहला सवाल हमारे पास बच्चों यहाँ पे क्या है, the fundamental period of this function, ठीक है। बच्चों अपने को इस वाले फंक्शन का पीरियड निकालना, इस वाले फंक्शन का बच्चों अपने को पीरियड निकालना, ठीक है। तो वेरी इजी, आराम से निकाल सकते हैं बच्चों, है ना। इस पहले पार्ट का पीरियड निकाल लीजिए, सेकंड पार्ट का निकाल लीजिए, ठीक है। तो पहले पार्ट का इसका बच्चों पीरियड यहां से क्या बनेगा, टू पाई बाई थ्री, ठीक है। और बच्चों सेकंड पार्ट का है ना, sine mod x, sorry mod of sine x and mod of cos x, ठीक है। बच्चों इस टाइप के फंक्शंस का पीरियड क्या होगा, पाई होता है। तो बच्चों इस वाले पार्ट का यहां से पीरियड क्या बनेगा तुम्हारे पास, x का मल्टीपल छह है ना, तो बच्चों इसका बन जाएगा पाई बाई छह, ठीक है। अब पता है अपने को रूल्स पता बच्चों, है ना, इस पूरे फंक्शंस का है ना पीरियड निकालने के लिए क्या करेंगे अपन, इन दोनों का अपन क्या लेंगे बेटा, एलसीएम लेंगे ना, LCM of these two numbers, LCM, ठीक है। अब इन दोनों का एलसीएम क्या है, ऑब्वियस सी बात है पाई बाय छह है, टू पाई बाय थ्री है, तो बेटा एलसीएम क्या बन जाएगा तुम्हारे पास, two pi by three. So two pi by three will be the period, है ना। So option B will be correct one, है ना। ऑप्शन बी बच्चों आपका यहां से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, एंड बेटा नेक्स्ट सवाल हमारे पास क्या है, एक अपने पास इक्वेशंस दी गई, ठीक है ना, और अपने को यहां से पूछा है कि the equation, ठीक है ना, हैज, है ना, how many roots, और इंटरवल क्या बच्चों अपने पास जीरो से लेकर टू पाई है। बच्चों प्यारा सा इक्वेशन अपने पास दिया है, हमारे पास क्या साइन एक्स इस कंप्लीट का मोड है और बराबर यहाँ पे क्या बच्चों अपने पास साइन एक्स प्लस क्या बच्चों अपने पास तीन है, ठीक है। तो यार इसको तो अपन बहुत आराम से देख सकते हैं, आराम से यार, ठीक है। इस साइड का ना यहाँ पे बच्चों इसका रेंज क्या होता है, माइनस वन से वन, ठीक है। और बच्चों इसका रेंज क्या है बोलो, जीरो से एक, ठीक है। तो बेटा ऐसा कोई भी नंबर नहीं हो सकता क्योंकि ये माइनस एक से लेकर ना माइनस एक से प्लस एक में जा रहा है, तो इसको ऐड करने पे कहां से कहां जाएगा बोलो, टू से लेकर बेटा थ्री में जाएगा, टू से फोर में जाएगा, ये टू से फोर में रहेगा हमेशा, this is always in two to four and that is always in zero to one. तो बच्चों कभी भी क्या आपका दोनों साइड्स इक्वल नहीं हो सकते हैं, जब दोनों साइड्स कभी भी इक्वल नहीं होंगे बच्चों तो आंसर क्या बनेगा, नो आंसर्स, ठीक है। सो नो रूट, तो यहाँ पे क्या है, कोई मूल नहीं होगा बच्चों ना, पहला ऑप्शन will be correct ना, first will be correct. Next one, नेक्स्ट वन, थर्ड वन बच्चों, है ना, सॉरी, ठीक है, थर्ड वन बच्चों अपने पास क्या है, which of the functions defined below is one one, है ना। बच्चों आपको यहां से ये बताना है कि निम्न में से कौन सा फलन एक एक ही है, ठीक है। तो यार आप ढंग से देखिएगा, इस वाले पार्ट को देखिएगा, इसका ग्राफ बनाते हैं, चलो अपन इसका ग्राफ बनाते हैं। तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, x minus one into x minus का थ्री। तो इसका ग्राफ बच्चों कैसा बनेगा, वन से लेके थ्री के अंदर बच्चों इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनने वाला है, ऐसा ग्राफ। और जीरो से लेके बेटा जीरो आपका यहाँ पे आ रहा है, तो जीरो से लेके इनफाइनाइट के अंदर वन वन ग्राफ तो नहीं दिख रहा अपने को, भी जीरो से लेके इनफाइनाइट तक ग्राफ क्या अपना वन वन नहीं आने वाला है। क्यों? क्योंकि देखो ना line parallel to x axis, देखो ना इसको बेटा यहाँ पे क्या है, देखो दो बार कट कर रहा है आपका, तो ऑब्वियस सी बात है फर्स्ट वन आपका वन वन नहीं हो सकता है। अब सेकंड पे जाओ, सेकंड वन के पास क्या बेटा, सेकंड के पास यहाँ पे क्या इसके फैक्टर तो बनेंगे नहीं, तो जब फैक्टर नहीं बनेंगे तो इसका वर्टेक्स कहां पे आएगा, ये पैराबोलिक ग्राफ है ना, इसका वर्टेक्स कहां पे आएगा, जहां पे इसका डेरिवेटिव जीरो होगा, तो टू एक्स प्लस का four equals to zero, so x will be minus two. तो बेटा माइनस टू पे इसका वर्टेक्स बनेगा, सो माइनस टू कहां पे आएगा बोलो, माइनस टू यहां पे आ जाएगा साहब, तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा बढ़ेगा, ऐसा करके है ना, ऐसा ग्राफ बढ़ेगा। सॉरी सॉरी नो, एक मिनट रुकिएगा। इसका जो ग्राफ बच्चों वो कैसा बनेगा अपने पास, माइनस टू से स्टार्ट होगा और माइनस टू इसका वैल्यू क्या आएगा, माइनस आठ माइनस का पांच, तो नेगेटिव आएगा ना, ऐसा कुछ आएगा। और जीरो पे क्या नेगेटिव आ रहा है, तो बेटा इसका ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा, ऐसा ग्राफ बन जाएगा, ठीक है ना। ये माइनस टू यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो जीरो से अपने पास क्या, जीरो से बेटा इनफाइनाइट, जीरो से इनफाइनाइट ये साइड आ गई, तो जीरो से इनफाइनाइट में क्या एक ही बार कट कर रहा है आपका, मतलब ग्राफ यहां से ऊपर उठ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है जीरो से इनफाइनाइट के अंदर आपका जो सेकंड वन है वो क्या बन गया आपका वन वन बन जाएगा बच्चों। तो सेकंड वाला आपका सही है, e power x plus one upon e power x, ये भी क्या वन वन तो नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि ये क्या बनेगा अपने पास e power x plus e power minus x, ठीक है ना, तो ये वन वन फंक्शन नहीं होता है, ठीक है ना। तो option second will be correct, second बच्चों ऑप्शन आपका सही है, बिल्कुल ठीक है। फोर्थ वन देखिए बच्चों, fourth one, next one, fourth one, fourth one बच्चों अपने पास क्या है, उसने बोला अपने को एफ एक्स क्या आपके पास कोस पाई है, उसके ऊपर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन लगा है into x plus cos greatest integer pi x, ठीक है, जहां पे ये क्या बच्चों आपके पास greatest integer function, then f of pi by two is equal to, तो सिंपल सी बात है पुट करना आपको, f x equal to cos pi G F के अंदर है into x plus cos pi x और बच्चों इसका जीएफ, ठीक है। तो बच्चों अपने फाइंड करना है then f of pi by two is equal to ना, तो आपको यहां से बताना है कि बच्चों f of pi by two जो है उसका यहां से वैल्यू किसके इक्वल आने वाला है। तो f of pi by two, so from here f of pi by two will be equals to cos pi का GF into pi by two और plus cos pi into pi by two, ठीक है, इसका कंप्लीट का बच्चों जीएफ, ठीक है। तो यहां से अपने पास ये क्या बन गया बेटा, देखिए ये पाई का जीएफ है ना, पाई क्या होता है तीन पॉइंट थ्री पॉइंट वन फोर होता है, तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीग्रल पार्ट क्या आएगा, तीन आएगा, और ये बच्चों क्या है तीन गुणा पाई बाई टू, तो ये बच्चों बन जाएगा तुम्हारे पास जीरो, तो जीरो प्लस, और यहां से क्या आएगा देखिएगा ये पाई स्क्वायर, तो पाई स्क्वायर क्या आएगा आपका समथिंग लाइक नाइन पॉइंट समथिंग आएगा, उसको दो से भाग लगाएंगे तो वो क्या बन जाएगा बच्चों चार पॉइंट समथिंग बन जाएगा, वो चार पॉइंट समथिंग का जीएफ क्या बनेगा चार। तो बच्चों ये जो वैल्यू अपने पास आ रही है वो क्या बच्चों चार है, this is four. तो वैल्यू अपने पास क्या बन गया बच्चों कोस फोर है ना, value will be cos four है ना, so f of pi by two will be cos four है ना, option C will be correct, ठीक है। बढ़िया ना, सब कुछ शानदार तरीके से चल रहा है आपका। सिंपल सी बात है, जो आपके कंसेप्ट है ना चैप्टर के, उनको ढंग से आप अच्छे से रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। और पेपर के अंदर अपने सवाल बच्चों ऐसे ही रहते हैं, ठीक है ना, ऐसे सवाल अपने पेपर के अंदर बच्चों आते हैं, ठीक है। बहुत ही मतलब बेसिक टू the बिल्कुल बहुत ही जो आपकी प्योर जो कंसेप्ट है ना, बिल्कुल बेसिक पे पूछता है वो, बिल्कुल बेसिक पे आपके सवाल बनते हैं भाई, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल, पांचवा सवाल बेटा, पांचवें सवाल में हमारे पास क्या है, नेक्स्ट वन सवाल number five, f of x plus y equals to f of x plus f of y minus xy minus 1 and for all x comma y belongs to R and f of 1 बच्चों 1 के बराबर है, then the number of solution of this one, है ना। मतलब बच्चों ये आपको दिया है, यदि ये इसके बराबर है और f of 1 1 है तो समीकरण f of n equals to n के हलों की संख्या बराबर है, ठीक है। तो आपको पता है बच्चों x y कहां से आ सकते हैं, अपने पास रियल नंबर हो सकते हैं भाई, ठीक है। तो देखिएगा ढंग से, f of x plus y, ये बच्चों अपने पास यहाँ पे क्या रहा है, that is f of x plus f of y minus x y minus one, है ना बच्चों। F of x plus y will be f of x plus f of y minus x y and minus बच्चों वन है, ठीक है। तो यार अब मैं यहां से क्या कर रहा हूं आपका, जैसे ये जो आपका n है ना, that n has to be from set of natural numbers. तो पहले मैं यहां से क्या कर रहा हूं, x को बच्चों वन पुट कर रहा हूं और y को बच्चों यहां से वन पुट कर रहा हूं। तो यहां से अपने पास क्या बनेगा, f of two will be f of one plus f of one minus one minus one. अब बच्चों अपने पास एफ ऑफ वन क्या आपका वो गिवन है, वन है, तो यहां से बन गया one plus one minus one minus one. तो बच्चों सब कुछ यहां से कैंसिल आउट हो गया, तो एफ ऑफ टू यहां से क्या बना, जीरो बना। उसने पूछा है कि f of n equals to n, इसके हलों की संख्या क्या है। कहने की यहां से ना इस बात को कैसे समझेंगे बोलो बेटा हम, जैसे आपके पास इसका एन को वन रखा है तो एफ ऑफ वन बराबर वन तो आ रहा है इसके आंसर। अब टू रखा, सो आंसर टू काउंट कब होगा, इस पार्ट का, इस इक्वेशंस का टू वाला जो आंसर है वो काउंट कब होगा, जब यहां पे एफ ऑफ टू भी क्या बनता आपका टू बन जाता बच्चों, but f of two two नहीं है, क्यों, क्योंकि एफ ऑफ टू हमने देखा वो जीरो बन रहा है। अब मैं यहां से क्या करूंगा, चेंज कर दूंगा, एक्स को मैंने वन रख दिया, वाई को टू रख दिया, ठीक है। अब मैं यहां से क्या करूंगा बेटा, एक्स को वन रख रहा हूं और वाई को टू रख रहा हूं। क्या कर दें, एक्स को वन रख दें और बच्चों वाई को लाइक टू रख दिया मैंने, तो एक साइड में क्या बनेगा, थ्री बन जाएगा। So f of three will be f of one plus f of two minus ये two minus one. F of one का मान क्या बेटा, वन है, प्लस एफ ऑफ टू क्या जीरो था, माइनस का टू माइनस का वन। बेटा ये भी यहां से क्या आपका कैंसिल आउट हो गया और again it becomes minus two, ठीक है। तो बेटा इसी टाइप से एफ ऑफ फोर भी आपका फोर के बराबर नहीं आने वाला, एफ ऑफ चार भी चार के बराबर नहीं आएगा, एफ ऑफ पांच भी पांच के बराबर नहीं आएगा। ओनली एक ही चीज यहाँ पे आ रहा है, वो क्या बच्चों, एफ ऑफ वन बच्चों वन के बराबर आ रहा है, ठीक है ना। Only f of n equals to बराबर n for n equals to one, है ना बच्चों। ये वाली जो बात है वो एक ही आपके वैल्यू के लिए क्या बच्चों सेटिस्फाइड है, और वो क्या अपने पास n equals to one के लिए ही ये चीज आपकी बच्चों वैलिड है। तो यहां पे आंसर क्या आएगा इसका, हलों की संख्या क्या आएगी यहाँ पे, नंबर ऑफ सॉल्यूशंस यहाँ पे क्या आएंगे बच्चों, एक ही आने वाला है। तो इस वाले पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, B will be the correct one, है ना। बढ़िया ना बच्चों, बिल्कुल सिंपल सवाल है। नेक्स्ट वन, सवाल नंबर सिक्स। देखिए बेटा, the range of a function f x बच्चों इस टाइप से डिफाइन किया गया है इज, ठीक है बच्चों इस फंक्शन का रेंज क्या आएगा, तो अपन वही कर लेंगे यार। जैसे आपको इंटरवल यहाँ पे दिया नहीं है, ऐसे है ना सवालों के अंदर बच्चों वो यहाँ पे इंटरवल देता है कि इंटरवल जीरो से पाई बाय टू या पाई बाय टू से पाई या जीरो से पाई, है ना, जो भी इंटरवल दिया है उसके हिसाब से बच्चों इस टाइप की इक्वेशंस को अपने को सोल्व करना होता है। बट यहाँ पे चूंकि बच्चों अपने को इंटरवल नहीं दिया है तो अपने को क्या करना होगा, इसको जीरो से पाई के ऊपर बच्चों क्या करना है, इसको अपन मतलब फाइंड कर लें, क्योंकि इसका भी पीरियड क्या पाई, इसका भी पाई, तो पूरे फंक्शंस का यहाँ से पीरियड क्या बन जाएगा अपने पास, पाई बच्चों बन जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इस केस बना रहा हूं, पहला केस, ठीक है ना, If x बच्चों कहां पे अपना जीरो से लेके पाई बाय टू में है, x कहां बच्चों जीरो से लेके पाई बाय टू में, तो तुम्हारे पास एफ एक्स क्या बनेगा, x आपका जीरो से पाई बाय टू में है तो एफ एक्स क्या बनेगा बच्चों, two into sine x minus three into cos x, ठीक है। अब मुझे देखना पड़ेगा कि ये फंक्शंस का बच्चों नेचर कैसा है, तो आप जानते हो यार अपन क्या करना है, इसका डेरिवेटिव कर लेंगे। तो यहाँ पे इसका डेरिवेटिव यहां से क्या आएगा बच्चों, यहां इसका डेरिवेटिव बच्चों क्या बनेगा, एफ डैश एक्स, ठीक है। F dash x will be two into cos x और प्लस का थ्री इंटू साइन एक्स, क्या बना बच्चों, प्लस का थ्री इंटू साइन एक्स, ठीक है। अब बच्चों ये जीरो से पाई बाय टू में हमेशा कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। सो एफ एक्स यहाँ पे जीरो से लेके पाई बाय टू के अंदर एफ एक्स क्या बन गया, this implies f x is increasing function, ठीक है बच्चों। एफ एक्स क्या बन गया आपका, एक इंक्रीजिंग फंक्शन बन गया। तो जब फंक्शन आपका किसी इंटरवल के अंदर इंक्रीज कर रहा है तो उसका सबसे छोटा वैल्यू कहां पे आएगा, जहां पे आपका इंटरवल स्टार्ट हो रहा है, और सबसे हाईएस्ट वैल्यू कहां पे आएगा, जहां पे आपका इंटरवल खत्म हो रहा है। तो यहां पे जीरो से पाई बाय टू के अंदर बच्चों एफ मिनिमम कहां पे आएगा बच्चों, f minimum will be at zero. तो यहां पे जीरो रखिएगा तो क्या बनेगा, ये जीरो माइनस का तीन, तो एफ मिनिमम बच्चों बन गया माइनस का तीन, और एफ मैक्सिमम बच्चों यहां से क्या बनेगा अपने पास, वो बनेगा आपका पाई बाय टू पे। तो पाई बाय टू रखा तो ये जीरो और टू इंटू वन तो बन गया टू। तो बेटा इसके हिसाब से इस रेंज क्या बनी बोलो, माइनस तीन से लेके बच्चों दो बन गई है ना, माइनस तीन से लेके दो बन गई है, ठीक है। अब इसी टाइप से क्या करेंगे बच्चों आप, जब सेकंड केस आपका है ना, माइनस तीन से दो बन गई, माइनस तीन से लेके बच्चों दो बन गई, ठीक है। अब इसी टाइप से अपन क्या करेंगे, इसका सेकंड केस बच्चों बनाएंगे, ठीक है। सेकंड केस बना लीजिए बच्चों, उसमें भी क्या आपकी रेंज माइनस तीन से बच्चों दो ही आने वाली है। सेकंड केस क्या बनेगा, जब x आपका पाई बाय टू से पाई के अंदर है, तो जब x आपका पाई बाय टू से पाई के अंदर है तो ये पार्ट कैसा रहेगा, पॉजिटिव, और ये पार्ट कैसा बन जाएगा तुम्हारा, क्योंकि कोस सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता ना, तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास बच्चों पॉजिटिव, ठीक है। इसको डेरिवेटिव करेंगे तो ये डिक्रीज करता हुआ दिखेगा आपको। अगेन बच्चों यहां पर भी इसका जो रेंज बनेगा वो क्या बनेगा, माइनस तीन से लेके दो बनेगा। So actual range will be minus three to two, ठीक है। Option first will be correct है ना बच्चों। इस सवाल का भी अपने पास जो पहला पार्ट है that will be the correct option, ठीक है। नेक्स्ट वन, सातवां सवाल बच्चों, ये आपका फंक्शनल इक्वेशंस भी आपका बेस्ड आपका एक सवाल है।
नेक्स्ट वन, सेवंथ वन, ठीक है। आ, उसने बोला बच्चों एक फलन एफ ऑफ एक्स वाई है, एक फलन, ठीक है, ये एक फलन, ठीक है, मतलब <clears throat> एफ है जो बच्चों इसको सेटिस्फाई कर रहा है एक्स और वाई के सभी धनात्मक मानों के लिए। एफ ऑफ चालीस का मान बेटो बेटा तीस दिया है, तो एफ ऑफ पैंतालीस का आपसे मान पूछा गया है, ठीक है ना। तो आपके पास एफ एक फंक्शन है जो इस वाले बच्चों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है, किसको कर रहा है, f of x y equals to क्या आ रहा बच्चों, y square into f of x आ रहा है, ठीक है। और बच्चों अपने पास एफ ऑफ फोर्टी का मान दिया है, that is thirty, तो अपने से एफ ऑफ फोर्टी फाइव का बच्चों यहां से वैल्यू पूछा है। तो ऐसे टाइप के सवालों के अंदर जनरली बच्चों हम क्या करते हैं, एफ ऑफ वन का बच्चों वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो अपन एफ ऑफ वन को निकालने की कोशिश करेंगे with the help of f of forty. मैं यहां से क्या कर दूं, मैं बच्चों ऐसा बोल रहा हूं कि मैं यहां पे क्या कर दूं, एफ ऑफ वन निकालना है, तो एक्स को क्या कर दें, वन पुट कर दें, और वाई को बच्चों क्या कर दें, फोर्टी पुट कर दें। तो इस साइड में क्या बनेगा तुम्हारे पास, f of one into forty, तो एफ ऑफ फोर्टी, और यहां पे क्या आएगा बच्चों, वाई का स्क्वायर, that is forty का square into f of one, x का मान वन है ना, तो एफ ऑफ वन यहां से बच्चों क्या बन गया अपने पास, एफ ऑफ वन बन गया बच्चों अपने पास यहाँ पे f of forty, f of forty आपको दिया है, that is thirty upon forty का स्क्वायर, ठीक है। अब फटाफट क्या कर लीजिए, आप एफ ऑफ फोर्टी फाइव निकाल लीजिए। तो एफ ऑफ फोर्टी फाइव के लिए बच्चों अपन क्या करेंगे बोलो, यहाँ पे क्या करें अपन, यहाँ बच्चों अपन क्या करें, एफ ऑफ वन हमारे पास आई, एफ ऑफ फोर्टी फाइव अपने को निकालना है, तो क्या कर दें, अगेन बच्चों एक्स को वन पुट कर दें आप, अगेन क्या कर दें, एक्स को बच्चों वन पुट कर दें और वाई को क्या कर दें बच्चों आप फोर्टी फाइव पुट कर दें आप, ठीक है। तो उस साइड में बनेगा तुम्हारे पास f of forty, sorry f of forty five, और वाई का मान क्या फोर्टी फाइव है ना, तो बच्चों ये बन जाएगा फोर्टी फाइव का square into f of one, f of x क्या है वन है ना, तो एफ ऑफ वन, तो बस आ जाएगा तुम्हारे पास। सो that is forty five का square into f of one हमारे पास क्या बच्चों थर्टी अपॉन फोर्टी का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको अपन और सिंप्लीफाई यहां से करें बच्चों, तो अपने पास ये क्या बन गया forty five into forty five into three upon एक मैंने जीरो काट दिया बच्चों, है ना, तो forty into four that is one sixty, है ना। आप बच्चों इसको इंटू करेंगे तो तुम्हारे पास ऑप्शन जो बी है ना वन सिक्सटी से डिवाइड हो रहा है बच्चों, option B will be correct है ना। सो इसका सेकंड बच्चों जो ऑप्शन है वो बिल्कुल आपका ठीक है, ठीक है। I hope आपने सवाल अटेम्प्ट किया होगा, ठीक है, एंड आपका बच्चों ये करेक्ट भी हुआ होगा, ठीक है। तो इस सवाल का जो अपने पास आंसर आ रहा है that is six six zero seven five upon one sixty, ठीक है। इस वाले पार्ट का अपने पास जो बी बच्चों ऑप्शन है वो सही हो जाएगा आपका, ठीक है, B will be correct option, ठीक है। नेक्स्ट वन, एट्थ वन, एट्थ वन बच्चों, अपने पास क्या है, the fundamental period of this one, है ना। मतलब अपने पास यहाँ पे क्या करना है बच्चों, इस फलन का मूलभूत आवर्तकाल बच्चों ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो इसको पहले ढंग से सिंप्लीफाई कर लें आप। तो अपने पास एफ एक्स यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, f x will be equal to, ये अपने पास क्या है, जी एफ ऑफ एक्स है, तो जी एफ ऑफ एक्स को बच्चों यहां से क्या लिखेंगे हम लोग, x minus fraction part of x plus two x का जी एफ उसको क्या लिखेंगे बच्चों, two x minus fraction part of two x, ठीक है। इसी टाइप से बच्चों क्या करेंगे अपन, लास्ट अपने पास क्या है एन एक्स का जी एफ, इसको क्या लिखेंगे बच्चों, n x minus fraction part of n x और minus n into n plus one upon two into बच्चों एक्स आ गया, ठीक है। यहां तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बिल्कुल हमने है ना जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है और जो फ्रैक्शन पार्ट फंक्शन है उसी को बच्चों यहां से हमने लिंक करके इसको ढंग से लिखा है, ठीक है। अब देखिए यार ये जो चीज है ना, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा अप टू एन एक्स, इनको मैंने एक साइड कर लिया है, तो यहाँ पे एक्स आपका कॉमन आ गया और ये क्या बन गया one plus two plus three up to n, तो ये क्या बन गया आपका एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार अप टू एन। ये क्या होता है, sum of n natural numbers, तो उनका सम क्या आएगा आपका, that will be n into n plus one upon two, ठीक है, माइनस बाहर आ गया तो x का फ्रैक्शन पार्ट प्लस टू एक्स का फ्रैक्शन पार्ट और plus sorry up to n x का फ्रैक्शन पार्ट, ठीक है, और माइनस बच्चों अपने पास यहाँ पे क्या n into n plus one upon two into बच्चों एक्स, ठीक है। अब देखो इस पार्ट से बच्चों आपका ये पार्ट आपका यहाँ पे कैंसिल आउट, ठीक है ना। अब देखो यार इस पहले पार्ट का जी एफ सॉरी पहले पार्ट का ना फ्रैक्शन एक्स का, थोड़ा मैं इसको रफ कर देता हूं बच्चों। अब अपने पास ये तो बचा यार, वो तो कैंसिल हो गया। अब पहले पार्ट इसका यहाँ पे ना, इस पहले पार्ट का आपका यहाँ पे इसका पीरियड क्या आएगा, वन आएगा, फिर दूसरे का वन बाई टू आएगा, तीसरे का वन बाई थ्री आएगा और आपका अप टू लास्ट इसका आएगा वन बाई एन। अब मुझे क्या करना है, इन सभी का एलसीएम लेना बच्चों, इन सभी का बच्चों यहाँ पे एलसीएम लेना है, तो इन सभी का एलसीएम यहाँ से क्या आएगा, ऑब्वियस बात है वन ही आएगा बच्चों, तो LCM of these numbers will be one, ठीक है। So option B will be correct, है ना। तो बच्चों इस वाले पार्ट का जो यहां से अपने पास आंसर आ रहा है that will be B part, है ना। तो बी पार्ट बच्चों इस सवाल का आपका बिल्कुल आपका सही आंसर हो गया है ना, B part will be the correct one, है ना, बी पार्ट बिल्कुल ठीक है इसका, ठीक है। नेक्स्ट वन, नाइन्थ वन, ये आपका अगेन आपका इजी सवाल है।
नाइन्थ वन, ठीक है। तो सिंपल इसका डोमेन निकालना अपने को यार, क्या निकालना बोलो बेटा, इसका डोमेन निकालना है, ठीक है, इसका डोमेन निकालना अपने को यार। तो यार देखो ढंग से, आपका साइन एक्स जो होता है ना वो हमेशा कहां पे रहेगा, माइनस एक से लेके बच्चों एक में रहेगा ना, माइनस एक से लेके प्लस एक में रहेगा, ठीक है। और कोस माइनस एक से बच्चों डिफाइंड होता है, ये क्यों, क्योंकि आप जानते हो माइनस का पाई बाई टू से लेके और प्लस पाई बाई टू, ठीक है, इसके अंदर कोस अगर आप बच्चों ऐसा होता है, ठीक है। तो यार माइनस एक से लेके माइनस एक तो तुम्हारा यहाँ पे है और माइनस प्लस एक बच्चों यहाँ पे, तो किसी भी एक्स के लिए, किसी भी एक्स के लिए कोस और आपका ऑफ साइन एक्स ये बच्चों हमेशा क्या आपका डिफाइंड है, तो इसके पास कोई दिक्कत नहीं बच्चों। बट ये हमारे पास क्या आपका, हमारे पास सेकंड पार्ट क्या है इसका, वन माइनस एक्स इसका पावर माइनस एक, ये बच्चों क्या बनेगा one upon one minus x. अब ये कहां पे डिफाइंड है, जहां पे ये पार्ट है ना, जहां पे इसका डिनोमिनेटर बच्चों जीरो बनेगा वहां पे फंक्शन क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। तो इस वजह से बच्चों ये क्या बन गया आपका, x minus one should be not equal to zero, तो x should be not equal to one, ठीक है। तो इसका डोमेन क्या बन गया, आर में से एक पॉइंट को आप बाहर कर दें, और वो पॉइंट कौन सा आपका वन, तो आर में से क्या करते हैं आप, वन को बाहर कर दें। So option first will be correct. First part बच्चों इस सवाल का आपका सही है, ठीक है, इजी सवाल है। नेक्स्ट वन, इसको भी क्या करना अपने को बच्चों यार, बस सॉल्व ही करना और क्या करना है। देखिए यार अपने पास यहाँ पे क्या है, एफ एक्स दिया, जी एक्स दिया अपने को, then the set of values of x for which fx plus gx complete का मोड है less than mod of fx plus mod of gx, ठीक है, is true is given by, ठीक है। कहने का यहां से मीनिंग क्या हुआ बच्चों, आपको बच्चों इस वाले इक्वेशंस का आंसर निकालना है, तो इसे पुट कर दीजिए आप यार। तो मोड ऑफ एफ एक्स क्या आपका है, x minus तीन प्लस चार माइनस एक्स, तो x x cut जाएगा बच्चों, तो यहां बन जाएगा अपने पास वन, तो यहाँ पे बन जाएगा बच्चों अपने पास वन, ठीक है ना, ठीक है। तो इस साइड बन गया वन, तो one is less than f x का mod that is x minus three का मोड प्लस जी एक्स हमारे पास क्या बेटा फोर माइनस एक्स का मोड, ठीक है भाई, ओके ना। अब यार आपको साफ साफ दिख ही रहा है कि इसका आंसर क्या बनेगा, बोलो बेटा, है ना, इसका आंसर बन जाएगा अपने पास, जैसे ये आपका तीन है, ये बच्चा अपने पास चार है, ठीक है। तो कोई भी एक्स का मान है वो चार से बड़ा है, चार से बड़ा मान लीजिए, एक्स को मैं चार पुट कर रहा हूं, तो चार पुट करने पे क्या है बेटा, चार पुट करने पे यहाँ पे क्या आएगा, चार पुट करने बेटा आपका ये बन जाएगा तुम्हारे पास जीरो, ये बन जाएगा एक, एक एक से बड़ा नहीं बेटा, तो ये आपका यहाँ पे होल आएगा, यहाँ पे आंसर नहीं बनेगा चार, इसी टाइप से तीन भी नहीं बनेगा बेटा, ठीक है। अब चार से बड़ा कोई मान रख के देखे, पांच रखें आप, तो देखो ना ये भी एक से बड़ा हो गया, ये भी एक से बड़ा हो गया, तो पूरा यहाँ पे सॉल्यूशन है, यहाँ पे भी इसका सॉल्यूशन है बच्चों, तीन और चार पे नहीं है। अब तीन पॉइंट पांच रख के देख लो, तीन पॉइंट पांच तो ये क्या बनेगा बेटा, पॉइंट पांच, पॉइंट पांच, पॉइंट पांच प्लस पॉइंट पांच एक बनेगा, वो बच्चों के अपने पास एक से बड़ा नहीं है, तो यहां भी इसका आंसर नहीं हो सकता आपका, ठीक है। तो आंसर कहां बनेगा इसका, आर में से ये इंटरवल घटा दें आप, तीन और चार घटा दें आप, तो आर में से क्या करते हैं आप, तीन और चार घटाते हैं बच्चों, तो option C will be correct, है ना। इजी सवाल है बच्चों, इजी सवाल है। नेक्स्ट वन, अब अपने को बेटा दिया है this set of value जो a for which the function f R to R, है ना, गिवन बाय this function, ठीक है, इज वन वन, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं यार कि है ना इस टाइप के सवाल को जहां पे आपके पास वन वन है, ऑन टू है, ठीक है ना, तो मतलब जहां पे फंक्शंस को क्लासिफाई करना हो वहां पे आपका जो ग्राफ है ना, ये आपका डेरिवेटिव टेस्ट है, ये बच्चों अपने पास क्या काफी अपने को काफी हद तक बहुत ज्यादा आपका बच्चों आपको क्या करता है भाई, मदद करता है ना। डेरिवेटिव के अपने पास भैरव बाबा साहब है ना, उसको कुछ भी चढ़ा दीजिए आप, वो उसका ग्राफ भी दे देगा, उसका मैक्सिमम भी दे देगा, उसका मिनिमम भी दे देगा, ठीक है। तो अपने पास क्या डेरिवेटिव बच्चों एक रामबाण आपका, किसका, कैलकुलस का, ठीक है। किसी फंक्शन का आपको ग्राफ बनाना हो, उसका मतलब है, उसका रेंज निकालना हो, ठीक है, तो ऑलमोस्ट सारी बातें बच्चों कहां से अपन फाइंड कर सकते हैं, with the help of derivative of function. तो उसका डेरिवेटिव कर लीजिए आप तो यार बस, तो अपने पास एफ एक्स का डेरिवेटिव यहां से क्या आएगा, f dash x will be x power three का three x square plus a plus two into two x और प्लस बच्चों थ्री ए, ठीक है, टेन का बच्चों जीरो हो जाएगा। अब पता अपने को बच्चों कि यदि फंक्शन को वन वन बनना है, फंक्शंस को वन वन बनना है, तो उसका जो डेरिवेटिव है इधर वो क्या होगा, ऑलवेज पॉजिटिव होगा या बच्चों हमेशा के लिए क्या होगा आपका, नेगेटिव होगा, ठीक है। तो यहां पे क्या है, इसको मुझे क्या करना बेटा, हमेशा के लिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट का तीन है ना, तो हमेशा that has to be positive, ठीक है। अभी हमेशा पॉजिटिव कब होगा, जब इसका डी क्या बन जाए आपका, नेगेटिव बन जाए, d has to be negative. अब इसका डी निकाल लीजिए आप यार, तो b minus तो a plus two का square minus four a into c, so three a, that should be less than zero, है ना। बी स्क्वायर, सॉरी यहाँ पे चार आ जाएगा ना बच्चों, चार, तो चार इंटू ए प्लस टू का स्क्वायर माइनस का फोर ए इंटू सी। अभी चार से बच्चों चार आपका यहाँ बाहर हो जाएगा आपका, तो ये बन जाएगा a square plus four plus का फोर ए माइनस का nine a that is less than zero. तो यहाँ बच्चों बन गया अपने पास ए स्क्वायर माइनस का पांच ए प्लस का चार लेस देन जीरो। तो ये बच्चों अपने पास बन गया a minus one into a minus four less than zero. तो बच्चों यहां से अपने पास ये क्या बन गया आपका एक और चार, ठीक है। तो नेगेटिव कहां पे आ रहा है, एक से लेकर चार के बच्चों बीच में आ रहा है बस, ठीक है। तो option B will be correct है ना बच्चों। यहाँ पे लेस देन इक्वल्स टू भी हो सकता है ना, लेस देन इक्वल्स टू हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा बनेगा अपने पास, B part will be the correct option, ठीक है। ठीक है, अच्छा सवाल बच्चों, अच्छा बढ़िया सवाल है। नेक्स्ट नंबर, नेक्स्ट नंबर सवाल नंबर बारह बेटा। नेक्स्ट सवाल हमारे पास क्या है, <clears throat> सवाल नंबर बारह बच्चों, ठीक है। If two times of f x y equals to this one, ठीक है ना, for all x comma y belongs to R, ठीक है, एंड एफ ऑफ वन बच्चों ए के बराबर है और ए बच्चों यहां से क्या आपका not equals to one के बच्चों बराबर है, ठीक है। Then बच्चों आपसे पूछा गया है कि sigma k equals to one to n f of k बच्चों ये किसके आपका बराबर होगा out of these four options, ठीक है ना। इन चार ऑप्शंस में बच्चों ये किसके आपका बराबर आने वाला है, ठीक है, ठीक है। तो यार निकाल लीजिए आपका यहाँ पे, तो अपने पास क्या आपका, मैं यहां से पहले एफ ऑफ वन तो अपने को दिया ही है, ठीक है बेटा। ये अपने पास क्या आएगा बोलो, f of one plus f of two निकालना होगा अपने को। तो मैं एक्स को बेटा वन पुट कर रहा हूं और वाई को टू पुट कर रहा हूं, कोई खास दिक्कत नहीं आएगी। आप एक्स को टू पुट कर सकते हो, वाई को वन भी रख सकते हो, क्योंकि ग्राफ क्या आपका सिमेट्रिक है, मतलब इक्वेशंस क्या आपका एक्स वाई में बिल्कुल सिमेट्रिक है। तो two into f of two that will be equals to f of one, f of one क्या आपका ए है, तो बेटा बन गया ए स्क्वायर और प्लस एफ ऑफ टू, तो एफ ऑफ टू बच्चों, तो एक इधर से कट गया आपका, तो एफ ऑफ टू यहां से क्या बन गया आपका ए स्क्वायर बच्चों बन गया, ठीक है ना। इसी टाइप से बच्चों ए क्यूब ए थ्री निकालेंगे ना तो बच्चों वो आपके बन, बन जाएगा ए पावर थ्री। और इसी टाइप से अपने पास जो एफ एन बनेगा ना, f n that will be a power n, ठीक है। तो बस सब कुछ आ गया। तो एफ ऑफ अपने यहां से क्या फाइंड करना बेटा, sigma Sigma k equals to one to n f of k बच्चों निकालना है। तो उसको कैसे निकालेंगे, that will be f of one plus f of two plus f of three और अप टू बच्चों यहां से क्या है बोलो आपका एफ ऑफ एन, ठीक है। अब एफ ऑफ वन यहां पे क्या है, ए है, so that will be a plus a square plus a power three और अप टू बच्चों ए पावर एन, ठीक है ना। अब ये क्या बन गया आपका, बोलिए बेटा, that will be ए बाहर आ गया और a power n minus one sum of n terms in GP बच्चों ना, तो option B will be correct. कौन सा बच्चों आ रहा है, sorry a into a power n minus one upon a minus one, तो option C will be correct है ना। तो बच्चों इस सवाल का अपने पास जो करेक्ट ऑप्शन है that will be C one है ना, सी बच्चों इसका बिल्कुल ठीक ऑप्शन है। नेक्स्ट वन थर्टी नंबर क्या बच्चों देखिएगा, थर्टी नंबर, ठीक है बेटा, थर्टी नंबर यहां से देखिए क्या अपने पास डोमेन ऑफ एफ एक्स, ठीक है ना बेटा, एफ एक्स का डोमेन अपने पास दिया, ये दिया है, therefore domain of this one. आपको इसके बाद बेटा बताना है कि f of e power x plus f of log mod x, ठीक है बच्चा, बेटा इसका आपको डोमेन पूछा है, इसका डोमेन यहां से क्या आएगा, तो कैसे निकालें बोलो बेटा। आपको पता है कि जो एफ एक्स है ना, फंक्शन जो एफ एक्स है वो बच्चों कहां पे आपका डिफाइंड है, वो तो बच्चों जीरो से एक में डिफाइंड आपका, कहां पे डिफाइंड है वो आपका जीरो से बच्चों एक, जीरो से वन के अंदर ही क्या आपका है वो बच्चों आपका फंक्शन डिफाइंड है। तो क्या करें बोलो इसको यार, वो आपका जीरो से एक में डिफाइंड है। सो बच्चों ये भी क्या आपका बोलो, ये भी आपका जीरो से लेके बच्चों एक में आना चाहिए आपका, कहां पे आना चाहिए बोलो, जीरो से बच्चों एक में आएगा। और ये पार्ट भी क्या बच्चों आपका, ये भी बच्चों आपका जीरो से लेके एक के अंदर ही बच्चों आना चाहिए, ठीक है ना। तो निकाल लीजिए आराम से यार, ये जीरो से एक में कब आएगा, ये ई पावर एक्स जीरो से एक में कब होगा, ग्राफ बना लो जीरो से एक में ई पावर एक्स का, ई पावर एक्स अगर बच्चों ग्राफ अपने पास होता है ये, तो ये आपका होता है जीरो पे एक, तो ई पावर एक्स है ना, मतलब एक्स की कौन सी ऐसी वैल्यूज है जिसके लिए ई पावर एक्स आपका जीरो से एक में आ रहा है, वो कहां पे बोलो बेटा, ये रहा आपका। तो इसके लिए आपका एक्स कहां पे होगा, माइनस इनफाइनाइट से लेके जीरो, ठीक है। और बेटा इसके लिए कहां पे होगा, लॉग एक्स अगर आप बना लीजिए आप, लॉग एक्स का बच्चों लॉग मोड एक्स अगर आप ऐसा बन जाएगा तुम्हारे पास, ये जीरो से एक में कब है, जीरो यहाँ पे, एक यहाँ पे, तो एक और ई, और यहाँ पे क्या बन जाएगा, माइनस ई और माइनस वन। तो बच्चों ये आपके पास जीरो से वन में कब रहेगा, जब x का आपका कहां पे है, minus e minus one union one two बच्चों ई आ रहा है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है यार, इसको भी जीरो से एक में लेके आना है और इसको भी क्या बच्चों जीरो से एक में लेके आना है। तो इस पार्ट का इन दोनों का अपन यहां से क्या ले लें बोलो, इंटरसेक्शन, मतलब इस पार्ट का और इस पार्ट का दोनों क्या ले लें बेटा, इंटरसेक्शन, ठीक है। अब इनका इंटरसेक्शन यहां से क्या आएगा बोलिए, साफ साफ दिख रहा है आपको, माइनस इन्फिनाइट से zero, minus e to minus one, one two e. तो इंटरसेक्शन यहां से क्या बनेगा अपना, minus e to minus one, क्या बनेगा आपका, माइनस ई टू माइनस वन, ठीक है। So option C will be correct है ना, option C will be correct one, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिएगा फोर्टीन नंबर, बेटा फोर्टीन नंबर अपने पास क्या है, एफ एक्स बच्चों ये फंक्शन अपने पास दिएगा, ठीक है। Then range of f x, तो आपको बताना है कि यहाँ पे एफ एक्स का रेंज क्या आएगा, ठीक है। तो इसको अपन पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं बेटा। एफ एक्स हमारे पास क्या आएगा बोलो, साइन एक्स, देखो वन प्लस का टेन स्क्वायर एक्स क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स, और बेटा सेक्स स्क्वायर एक्स का क्या रूट लगा है, तो ये क्या बनेगा आपका, mod sec x. Mod sec x बच्चों ऊपर जाएगा क्या बनेगा आपका, मोड कोस एक्स, तो ये ऊपर जाएगा बनेगा अपने पास मोड कोस एक्स माइनस बेटा ये अपने पास सेकंड पार्ट क्या, cos x into one plus का कोट स्क्वायर एक्स क्या होता है, कोसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। और ये ऊपर जाए क्या बनेगा बेटा आपका, मोड साइन एक्स, क्या बनेगा, मोड साइन एक्स, ठीक है। अच्छा अब साफ साफ दिख रहा है बेटा आपको कि ये चीज कहां पे डिफाइंड है, पाई बाई टू पे, थ्री पाई बाई टू पे, और ये कहां डिफाइंड है बोलो बेटा, जीरो पे, है ना, और आपका पाई पे और आपका टू पाई पे। तो मतलब सीधी सी बात है बेटा कि इसके अंदर क्या आपके बोलो, अपन डोमेन की बात करें तो सिर्फ डोमेन में क्या बेटा आपका एक्स आपका बच्चों आपका क्या आपका एन पाई के बराबर भी नहीं हो सकता आपका, और मतलब पाई मतलब यहां पे जीरो भी नहीं आएगा बेटा, एक्स का आपका एलाइड एंगल बच्चों नहीं हो सकता आपका, ठीक है ना, मतलब जीरो पे, पाई बाय टू पे, पाई पे, थ्री पाई बाय टू बच्चों और टू पाई पे, ये सारे पॉइंट बच्चों यहाँ पे क्या है इसका डोमेन में नहीं आ सकते। मतलब एक्स के आपका डोमेन में क्या आएगा, x can not be n pi and can not be two n plus one two pi by two, ठीक है। तो अब देखिए कि यहां से अपने पास क्या बोलो बेटा, अब इसका अपन डोमेन बना लेंगे यार, फंक्शन अपन लिखें आपका ढंग से, तो क्या बनेगा अपने पास, जब तुम्हारे पास x कहां पे है, x बच्चों आपका जीरो से लेके मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर जीरो से पाई बाय टू के अंदर, तो बेटा जीरो से लेके पाई बाय टू के अंदर ये कोस मोड कोस एक्स बन जाएगा, ये साइन एक्स बन जाएगा, तो ये जीरो बन जाएगा आपका वहां पे, है ना, जीरो बन जाएगा, ठीक है। दूसरा पार्ट एक्स कहाँ पे आपका है, second quadrant, pi by two से लेके पाई के अंदर, तो पाई बाय टू से लेके पाई के अंदर बच्चों ये पार्ट बन जाएगा नेगेटिव, ये पार्ट पॉजिटिव, तो वहां बन जाएगा तुम्हारे पास माइनस का two sine two sine x into cos x ना, so that becomes sine two x. अब थर्ड क्वाड्रेंट क्या बेटा आपका, जब x आपका थ्री पाई बाय टू से लेके और बेटा कहां, सॉरी x बेटा कहां पे अपने पास पाई से लेके और आपका थ्री पाई बाय टू है ना। तो बेटा थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर ये भी नेगेटिव होगा और ये भी नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव यहां से क्या बन जाएगा पॉजिटिव, तो बन जाएगा जीरो। और लास्ट क्वाड्रेंट, लास्ट क्वाड्रेंट क्या बेटा आपका, जब x आपका कहां पे है थ्री पाई बाय टू से लेके और आपका टू पाई, तो यहां पे क्या होगा बेटा थ्री पाई बाय टू से टू पाई बाय टू के अंदर ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो ये बन गया आपका साइन टू एक्स, ठीक है। अब ये साइन टू एक्स मतलब ये क्या रहेगा बेटा, ये रहेगा माइनस जीरो से एक में, भाई दिख रहा है ना आपको, मतलब इस गैप के अंदर आप ये पाई बाय टू से लेके पाई के अंदर ये क्या बन जाएगा बेटा आपका, बोलिए, ये आपका बन जाएगा आपका पाई से लेके पाई से लेके टू पाई, तो वहां बन जाएगा बेटा अपने पास ये, और साइन कैसा लगा इसमें माइनस ना, तो बेटा ये बन जाएगा जीरो से एक और ये बन जाएगा माइनस एक से लेके जीरो। अब दोनों का यूनियन लेंगे बेटा अपन, तो क्या बन जाएगा अपने पास ये जीरो से लेके बेटा माइनस एक जीरो, सॉरी माइनस एक से लेके बेटा और पूरा आपका जीरो के अंदर आ जाएगा ना, माइनस एक से लेके प्लस एक। Option C will be correct है ना, ऑप्शन सी बच्चों इस सवाल का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट फिफ्टी नंबर, नेक्स्ट बेटा फिफ्टी नंबर आपके पास क्या है, if f x, if f x बेटा ये आपके पास, ठीक है, is defined for all real values of x then set of values of a. तो यार वही करना अपने को, इसको क्या कर दे अपन, इसका डी नेगेटिव कर दे यार, मतलब x square plus a x, ठीक है ना, प्लस का फोर, ये बच्चों आपका हमेशा डिफाइंड है, सो हमेशा क्या रहेगा बेटा पॉजिटिव आएगा, more than equal to zero आएगा तभी डिफाइंड होगा। इसके लिए क्या करते हैं बेटा, इसका डी नेगेटिव कर दें अपन, इसके लिए क्या करते हैं, इसका अपन डी नेगेटिव कर दें, तो डी नेगेटिव कर दीजिए इसका यार, तो बी स्क्वायर माइनस का four a into c, that should be negative, तो ए माइनस का चार इंटू ए प्लस का चार that is less than equal to zero. तो यहां बन गया माइनस चार और प्लस चार, तो नेगेटिव कहां पे आ रहा है, माइनस चार से प्लस चार में आ रहा है आपका। तो option first will be correct है ना, फर्स्ट बच्चों इस पार्ट का आपका आंसर सही है, फर्स्ट पार्ट will be. तो बेटा अपने पास क्या है, and f of zero zero के बराबर बच्चों, then F of N, बच्चों आपको बताना है कि एफ ऑफ वन बच्चों किसके एन होगा, ठीक है, किसके बराबर होगा। तो एफ ऑफ एक्स प्लस एक plus f of x minus एक बराबर बच्चों हमारे पास क्या दो गुणा एफ एक्स के बच्चों बराबर है, ठीक है। तो अब बच्चों आप अपने यहां से क्या करेंगे बोलेगा, मैं पहले एक्स को बेटा वन पुट कर रहा हूं, ठीक है, तो यहां से क्या बनेगा एफ ऑफ टू, ये बनेगा f of zero, f of zero zero दिया बेटा हूं, तो ये बनेगा दो गुणा एफ ऑफ वन। तो आप देख पा रहे हैं कि एफ ऑफ दो यहां से क्या बच्चों दो गुणा एफ ऑफ वन के बराबर है। अब मैं एक्स को यहाँ पे दो पुट कर रहा हूं, एक्स को मैं यहां से क्या कर रहा हूं बेटा दो पुट कर रहा हूं, तो पहला पार्ट बन जाएगा एफ ऑफ तीन प्लस एफ ऑफ दो माइनस एक, एफ ऑफ वन बनेगा, और ये बनेगा आपका दो पुट करने बनेगा आपका एफ ऑफ वन, और बराबर क्या बनेगा बेटा आपका टू गुणा एफ ऑफ टू, ठीक है। तो बेटा अपने पास यहाँ पे क्या बना एफ ऑफ तीन बच्चों आपका बन जाएगा यहाँ पे एफ ऑफ तीन प्लस एफ ऑफ एक, ये बन गया तुम्हारे पास दो गुणा f of two, f of two क्या आपका दो गुणा एफ वन, तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास चार गुणा एफ ऑफ एक, तो इधर से आ जाएगा आपका एफ ऑफ तीन बराबर तीन गुणा एफ ऑफ एक, है ना। तो बेटा इसी टाइप से अपने पास एफ ऑफ एन है ना लास्ट क्या बन जाएगा बोलो एन गुणा एफ ऑफ एक, क्या बन जाएगा बोलो बेटा एन गुणा एफ ऑफ एक बन जाएगा। तो option first will be correct है ना बच्चों, इस पार्ट का आंसर क्या बन गया आपका first part, first part will be correct, ठीक है। बस थोड़ा सा इसको ढंग से अरेंज करना है, बाकी तो सवाल का आपका इजी है, बस थोड़ा सा इसको अपने को अरेंज करके बस सही से बनाना है कि कौन से पार्ट के साथ इसका सही से आपका ढंग से बच्चों मैचिंग हो पा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी नंबर, ये भी अपने पास बढ़िया सवाल है, ठीक है। और आपको पता है बच्चों कि ना जैसे ये आपका 2020 के अंदर एग्जैक्टली ऐसा का ऐसा सवाल, थोड़ा सा उसको, उसको वो सवाल अलग था, ठीक है, JEE एडवांस के पेपर के अंदर बच्चों आपका आया हुआ सवाल था, ठीक है। मतलब ये बहुत ही ब्रांडेड सवाल बच्चों, बहुत ही ढंग से इसको बनाना अपने को। अपने पास यहाँ भी क्या बच्चों एफ ऑफ एक्स अपने पास क्या है पांच की पावर एक्स अपॉन पांच की पावर एक्स प्लस पांच है, ठीक है। आपको बच्चों एक हिंट देता हूं मैं यहाँ पे कि अपने पास f of x plus f of दो माइनस एक्स बच्चों ये अपने पास यहाँ पे एक बनेगा ना, f of x plus f of दो माइनस एक्स बच्चों एक बनेगा आपके पास, ठीक है। तो यार आप देख पा रहे हो यहां से कि अपने पास क्या है आपका f of one by twenty plus बेटा f of thirty nine by twenty, यहां से क्या बोलो वो अपने पास यहाँ पे क्या है, जैसे एक्स को आप यहाँ पे वन बाई ट्वेंटी रख दें तो फोर्टी माइनस वन तो बन जाएगा आपका थर्टी नाइन बाई ट्वेंटी, ठीक है बच्चों, ये आपका पास वन होगा। अब अपन यहां से नेक्स्ट क्या करते हैं आपका f of two by twenty, और बेटा यहां पे रखा तो टू माइनस का टू बाई ट्वेंटी, तो बन जाएगा f of thirty eight by twenty. बच्चों ये भी तुम्हारे पास वन बनेगा। तो एग्जैक्टली आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे क्या देखो, पहला और लास्ट, दूसरा सेकंड लास्ट, तीसरा और थर्ड लास्ट, उन सभी का वैल्यू यहाँ पे क्या आएगा, वन आएगा। तो ऐसे टोटल पेयर यहाँ पे कितने आएंगे, नाइनटीन पेयर आएंगे, और एक बीच वाला यहाँ पे कौन सा बच जाएगा तुम्हारा ट्वेंटी बाई ट्वेंटी, वो क्या बनेगा तुम्हारा एक बन जाएगा, ठीक है ना। मतलब यहां से क्या बेटा नाइनटीन कंप्लीट पेयर आएंगे, nineteen plus f of twenty by twenty, क्योंकि इसका किसी के साथ पेयरिंग नहीं होगा आपका। That will be यहाँ पे क्या है बोलो बेटा नाइनटीन प्लस एफ ऑफ एक, और एफ ऑफ एक का मान यहां से क्या आएगा, यहां पुट कर दो पांच बटा दस, तो एक बटा दो, तो नाइनटीन प्लस एक बटा दो, इसका मान बेटा यहाँ पे क्या बनेगा थर्टी नाइन बाई टू, ठीक है। So thirty nine by two will be the answer, fourth part will be correct है ना बेटा, इसका चौथा पार्ट क्या बिल्कुल ठीक है, थर्टी नाइन बाई टू वाला, ठीक है। नेक्स्ट वन एटी नंबर, मतलब बच्चों एक संबंध आर इस प्रकार दिया गया बच्चों आपको, ठीक है। आर बच्चों क्या कर रहा है, इसको सेटिस्फाई कर रहा है इसको, ठीक है। तो जो <coughs> सॉरी जो आर संबंध है बच्चों वो क्या होगा, समतुल्य लेकिन सममित नहीं, सममित लेकिन संक्रामक नहीं, सममित एंड संक्रामक एंड आपका तुल्यता संबंध, ठीक है। तो इसके लिए पहले क्या करें बेटा, इसको फैक्टर्स निकाल लीजिए इसके आप, तो एक्स स्क्वायर माइनस का two x y minus x y plus का टू वाई स्क्वायर बराबर क्या बनेगा बच्चों जीरो। तो यहां देख पा रहे हैं आप एक्स कॉमन यहां से आपका आ गया, तो x minus का टू वाई माइनस यहां से बच्चों y common आ गया, तो x minus का टू वाई बराबर क्या बच्चों जीरो आ गया। तो यहां से अपने पास क्या बन गया, x minus y into x minus का टू वाई बराबर क्या बच्चों जीरो के बराबर आ गया, ठीक है ना। तो यार यहां से अपने पास क्या हो सकता है, इधर ये सेटिस्फाई कब होगा, जब x आपका y के बराबर है r, जब x का आपका बेटा टू वाई के बराबर है, ठीक है। क्या बच्चों x आपका टू वाई के बराबर है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है जब x आपका y के बच्चों बराबर है तो यहां से क्या बन गया आपका, क्या बन गया बोलो बेटा, रिफ्लेक्सिव बन गया आपका, सममित तो बन गया आपका, सॉरी समतुल्य बन गया ना। लेकिन बेटा जब ये तुम्हारे पास आ रहा तो इससे क्या आपका सममित नहीं होगा आपका, ठीक है। तो यहां से क्या आपका रिफ्लेक्सिव तो होगा बट आपका सिमेट्रिक नहीं होगा, ठीक है, but not symmetric. So first part will be correct. Next one 90 number, बेटा 90 नंबर के पास क्या है, let A and B be two sets, A and B दो समुच्चय हैं, वो समुच्चय ए के उपसमुच्चयों की संख्या बी के उपसमुच्चयों से दो दो हजार सोलह ज्यादा है। यदि ए इंटरसेक्शन बी में तीन अवयव हैं तब ए यूनियन बी के अवयवों की संख्या क्या होगी। तो मैं बच्चों यहां से क्या मान रहा हूं, मैंने मान लिया कि लेट सेट ए के अंदर अपने पास एम तुम्हारे पास एलिमेंट्स हैं और सेट बी के अंदर बच्चों हमारे पास क्या है, एन एलिमेंट्स हैं, ठीक है। सेट बी के अंदर हमारे पास बच्चों एन एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अब सवाल में जैसा दिया उसके हिसाब से आप सवाल को क्या कर लें, आप प्रोसेस कर लें। Set A has, sorry set A बेटा यहाँ पे हैज आएगा ना, set A has, set A has 2016 more subset than set B. तो यहां से क्या बनेगा बेटा, दिस इंप्लाइज 2 की पावर एम, सबसेट्स किससे बनते हैं बेटा, 2 की पावर एम से बनते हैं आपके, 2 की पावर एन से बनते हैं। ये बेटा अपने पास क्या 2016 दिया है, ठीक है ना बेटा। यहाँ पे 2 की पावर में एन कॉमन निकाल लूं तो बनेगा 2 की power m minus n minus का 1 बराबर 2016। इसको अपन फैक्टराइज करें बेटा तो ये अपने पास बनेगा 2 की पावर 5 इंटू सिक्सटी थ्री। अब कंपेयर कर लें यार, m को मैं यहां से क्या करता हूं, n मेरा बन गया बेटा यहाँ पे 5 और यहाँ पे तिरसठ का बनेगा ये 63 क्या होता है, 64 माइनस 1, तो यहाँ पे m माइनस वन क्या बन गया आपका, m माइनस बच्चों n बन गया आपका 6, तो यहाँ पे m बन गया तुम्हारा 11, बच्चों m बन गया तुम्हारे पास 11 और n बन गया 5। तब number of elements in A union B, तो बेटा यहाँ पे A यूनियन B के अंदर जो एलिमेंट्स आने वाले हैं वो क्या होंगे बेटा बोलो, n of A plus n of B minus n of A intersection B। तो n of A यहां से क्या बेटा आपका वो 5 प्लस 11 minus n A intersection B, और इसमें बेटा आपके पास 3 यहाँ मेंबर्स दिए गए हैं ना, तो माइनस का 3, तो ये बन गया आपके पास 11 प्लस 5 16 माइनस 3, तो बेटा बन गया आपके पास टोटल 13 एलिमेंट्स, ठीक है। Option D will be correct, ठीक है भाई। बड़ा सवाल, ठीक अच्छा सवाल है। 20 नंबर बेटा, 20 नंबर आपके पास क्या देखिएगा, the minimum value of the function है ना। तो यार एफ एक्स अपने पास यहाँ पे क्या है, tan x upon three plus two into tan x, और जीरो से बच्चों पाई बाय टू के अंदर ना, जीरो से लेके पाई बाय टू के अंदर, जीरो से लेके बच्चों कहाँ पे आपका पाई बाय टू के अंदर, ठीक है बच्चों। यहाँ पर पास क्या आपका आएगा बेटा, ओपन इंटरवल आएगा ना, ओपन इंटरवल आएगा, ठीक है, जीरो से लेके पाई बाय टू के अंदर, ठीक है।
तो बेटा अपने पास क्या आपका है, the minimum value of the function, ठीक है। तो यार वो सीधी सी बात दिख रहा है आपको कि ये आपके पास क्या हमेशा पॉजिटिव फंक्शन आएगा एक, ठीक है। तो सब छोटा वैल्यू कहां पे आएगा, टेन एक्स बराबर जीरो पे आएगा, क्योंकि टेन एक्स वहां पे जीरो बनेगा, तो जीरो बटा क्या है बेटा आपका जीरो अपॉन जीरो अपॉन है ना समथिंग is zero. तो बेटा ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा तुम्हारा फर्स्ट। तो ट्वेंटी का बेटा first part will be correct, twenty first, twenty first. The function minus infinite to one goes to zero to e power five defined as, ठीक है, इज। तो पहले निकाल लीजिए यार कि वन वन है कि, तो मैंने बोला ना आपको डेरिवेटिव टेस्ट बच्चों आपको काफी इसमें हेल्प करेगा ना, फंक्शंस का जो डेरिवेटिव टेस्ट है ना वो बच्चों इसमें काफी अपने को हेल्प करेगा। तो यहाँ पे अपन क्या कर लें पहले यार, x power three minus three x plus two, बच्चों इसका डेरिवेटिव कर लें आप, तो बन जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री, तो ये बनेगा थ्री इंटू एक्स माइनस एक इंटू एक्स प्लस एक, ठीक है। अब इसका यहाँ पे ग्राफ कैसा आएगा बच्चों बोलो, माइनस एक और प्लस एक, ये बन जाएगा बेटा, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं कि ये जो फंक्शन है ना बेटा, ये माइनस इन्फिनाइट से माइनस एक में तो इंक्रीज करेगा, सॉरी क्या करेगा बेटा, यहाँ पॉजिटिव आ रहा ना, यहाँ नेगेटिव या पॉजिटिव, तो बेटा माइनस इन्फिनाइट से माइनस एक के अंदर ये फंक्शन क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, और यहाँ पे डिक्रीज करेगा, यहाँ फिर से इंक्रीज करेगा। और आपने पूछा कहाँ पे है, माइनस इन्फिनाइट से एक के अंदर, तो बेटा माइनस इन्फिनाइट से एक के अंदर, तो पता आपको माइनस इन्फिनाइट से लेके माइनस एक के अंदर तो पहले ग्राफ इंक्रीज करेगा, तो इंक्रीज करा दो भाई इसको, माइनस इन्फिनाइट पे क्या आएगा, माइनस का इन्फिनाइट आएगा, तो ई पार, तो बेटा वहां बनेगा जीरो, ठीक है, जीरो से लेके और बेटा वन पे आएगा हाईएस्ट, वन पे क्या आएगा बोलो, सॉरी माइनस एक पे हाईएस्ट आएगा, माइनस एक बन जाएगा आपका तीन दो पांच, तो ई पार चार यूनियन। अब बेटा यहाँ पे डिक्रीज करेगा तो यहाँ पे वन पे सबसे छोटा आएगा, तो वन पे क्या आएगा बोलो, वन पे ई पार एक माइनस एक तो बन जाएगा वन, तो वन पे बेटा सब छोटा आएगा, वन से लेके ई पार चार, ठीक है। अब बेटा यहां से क्या दिख पा रहा है आपको कि है ना, मतलब इसका ग्राफ कैसा बनेगा अपने पास, इसका ग्राफ कैसा बनेगा अपने पास, किसका, e power x power three minus three x plus two का ग्राफ। अपन ग्राफ देख रहे हैं बेटा किसका, e power x power three minus का थ्री एक्स प्लस टू, इसका ग्राफ बना रहे हैं बेटा, ठीक है। इसका ग्राफ देखो कैसा बनेगा, माइनस सॉरी इसका बेटा अपने पास ग्राफ बन जाएगा तुम्हारा कुछ ऐसा, माइनस इन्फिनाइट से लेके माइनस एक, एक से लेके माइनस एक से लेके एक, ठीक है, ये दूर बन जाएगा माइनस इन्फाइनाइट, ठीक है। तो वहां पे क्या बनेगा बेटा, जीरो से लेके आपका यहाँ पे ऐसे आ रहा है आपका, और यहाँ बेटा फिर से आपका एक तक आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ना वापस से कट कर गया ग्राफ, तो अब साफ साफ दिख रहा है आपको बेटा यहाँ पे कि ना ऑन टू भी नहीं है और आपका वन वन भी नहीं है, तो many one and into, option B will be correct. Graph सब कुछ आपको यहां से पता लग जाएगा। फंक्शंस को क्लासिफाई करना है तो उसके लिए क्या करना है बेटा, आप उसका डेरिवेटिव बना करके, उसका डेरिवेटिव करके आप फंक्शंस का ग्राफ बना लो, और वहां से आपको अच्छे से आइडिया लग जाएगा कि फंक्शंस का किस टाइप का नेचर बन रहा है बच्चों, ठीक है। So that is the complete idea. Twenty second, twenty first हो गया ना, अब ट्वेंटी सेकंड, ट्वेंटी सेकंड बच्चों आपने पूछा है रेंज ऑफ this one है ना, तो बेटा आप जानते हो यार कि x square plus one upon x square plus two बच्चों, है ना, ये अपने पास क्या होगा बोलो, जब x का मान जीरो आपका हुआ ना तो वहां पे क्या होगा बेटा, एक बटा दो से बराबर या बड़ा, और लेस देन किस होगा बेटा, भाई x infinite तो कभी नहीं, तो बेटा एक से छोटा होगा। अब इसमें साइन इनवर्स लगा दीजिए आप, तो sine inverse x square plus एक अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस का दो, ये कहां पे अपना होगा, एक बटा दो पे क्या आएगा पाई बाई सिक्स, और पाई वन पे क्या आएगा बोलो बेटा, पाई बाई टू, तो पाई बाई सिक्स से लेके बेटा पाई बाई टू में जाएगा, है ना। So option C will be correct, तो C part will be correct one, है ना। Next one twenty three, domain of this one, इसका बच्चों डोमेन निकालना है, तो डोमेन के लिए पता है अपने को यार इस वाली चीज को क्या करना पड़ेगा, माइनस एक से प्लस एक, तो log three base x by three, it should be from minus one to plus one. अब तीन ऊपर पहुंचा दीजिए, तो एक बटा तीन से लेके एक्स बाई थ्री कहां पे आएगा बेटा, तीन पार एक, तो तीन में जाएगा, क्रॉस गुणा कर दो तो एक से लेके बेटा नौ तक, तो कहां जाएगा बेटा, एक से लेके नौ, एक से लेकर नौ कहां पे आपका ऑप्शन फर्स्ट, तो first part will be correct. Twenty four, twenty four in a community, ठीक है, फिफ्टी पीपुल है ना स्पीक फ्रेंच, मतलब ऐसा मान लीजिए किसमें क्या आपका पचास लोग कौन से हैं जो फ्रेंच बोलने वाले हैं, बोले इसमें क्या आपका फ्रेंच, इसमें बेटा पचास आदमी है। फिर यहाँ पे क्या आपका ट्वेंटी ट्वेंटी स्पीक स्पेनिश, ठीक है ना बेटा, यहाँ पे क्या स्पेनिश वाले आ गए, ये स्पेनिश वाले, ठीक है, एंड टेन बच्चों ये आपके बोथ वाले आ गए ना, बोथ वाले, यहाँ पे क्या आपका दस, जिसमें बोथ आ गए।
How many speak at least one of these language, मतलब उसने बोला है कि how many speak at least one of these two language, तो how many में क्या बेटा एटलीस्ट, तो उसमें क्या एक लैंग्वेज भी बोल सकता है या दोनों बोल सकता है बच्चों, तो उसमें क्या आएगा ए यूनियन बी। तो क्या है बेटा ए यूनियन बी के अंदर अपने को नंबर ऑफ एलिमेंट्स काउंट करने हैं, तो वो किसके बच्चों बराबर आएँगे, N of A plus N of B minus N of A intersection B. तो एन ऑफ ए बच्चों यहां से क्या अपने पास पचास, एन ऑफ बी क्या आपका बीस, और ये क्या बेटा बच्चा दस, तो बड़ा आंसर क्या बन गया आपका साठ। ठीक है, साठ किसमें दिया अपने को, फर्स्ट पार्ट। तो बच्चों इस सवाल का आंसर क्या बन गया सिक्सटी। नेक्स्ट वन ट्वेंटी फाइव, ये भी तुम्हारे पास बच्चों बढ़िया सवाल है। ठीक है, आपने बच्चों दिया सपोज एफ ऑफ एक्स एक फंक्शन है जो इस फॉर्म का बच्चों इस फॉर्म का है, ठीक है, और एफ ऑफ पांच का बच्चों मान दिया है और एफ ऑफ माइनस पांच पूछा आपने से, तो सीधी सी बात है कुछ ऐसा कर लें अपन यार, f of x plus f of minus x निकाल लेता हूं बच्चों। ऐसा करने पे क्या है बोलो बेटा, f of x plus f of minus x. तो देखो ना यहां पे क्या बनेगा तुम्हारे पास, मैं इसको एक थोड़ा एक बार ऐसा कर रहा हूं कि एफ एक्स को बच्चों मैं ऐसा लिख सकता हूं, एक्स से डिवाइड करने के बाद ए इंटू एक्स की पावर सात प्लस बी इंटू एक्स की पावर पांच plus c into x power तीन plus d into x plus एक बटा एक्स और प्लस बच्चों पंद्रह। तो ये अपने पास ओड पार्ट बच्चों ओड पार्ट फंक्शन बन गया। तो एफ एक्स के अंदर यदि बच्चों हमने एफ ओ माइनस एक्स को ऐड किया तो ये ओड पार्ट तो कैंसिल हो जाएगा आपका, और यहां से क्या बचेगा पंद्रह, और इससे भी क्या आपका पंद्रह, तो ये बन जाएगा बच्चों थर्टी। अब हमारे पास क्या बेटा, अब तो ये कांस्टेंट हो गया ना अपने पास, तो यहां से अपन बोल सकते हैं कि एफ ओ पांच प्लस एफ ओ माइनस पांच that will be thirty. ठीक है, अब एफ ओ पांच का मान यहाँ पे क्या बच्चों दो दिया अपने को, तो एफ ओ माइनस पांच यहाँ पे क्या बन गया अपने पास तीस माइनस दो अट्ठाईस। अब इसको चार से भाग लगा दीजिए, आप चार से भाग लगा दें तो आंसर अपने पास क्या बन गया सात। So option C will be correct है ना। इस सवाल का बच्चों आंसर क्या बनेगा सी पार्ट। ठीक है, तो बच्चों आपका सेक्शन वन कंप्लीट होता है यहाँ पे। अब बच्चों अपन बढ़ते हैं आपका सेक्शन डी की तरफ, जिसमें क्या है इंटीजर टाइप के सवाल है। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। पहला सवाल ओके बेटा, नेक्स्ट सवाल 25, बेटा सेक्शन बी की तरफ अपन बढ़ते हैं। सेक्शन बी में अपने पास क्या है, पांच सवाल हैं जिसमें marking system will be plus four and zero. ठीक है, तो बेटा इसका पहला सवाल देखिएगा, अपने पास पहला सवाल यहाँ पे क्या है बेटा, एक सेट अपने को ए दिया है, एक सेट बच्चों बी दिया है, एक अपने को सेट सी दिया है। ठीक है, and Z is the set of all integers. ठीक है, तो ऑब्वियसली बच्चों अपने को पहले ये निकालना कि सेट है ना, इनका इंटरसेक्शन निकालना अपने को। ठीक है, तो सेट ए निकाल लीजिए। तो सेट ए बच्चों यहाँ से क्या आएगा अपने पास, सेट ए अपने पास यहाँ बच्चों आएगा, देखो अपने पास क्या है x minus two इसका मोड बच्चों अपने पास क्या है, sorry sorry x minus two, इसका मोड बच्चों अपने पास मोर देन वन है, ठीक है ना। तो यहां से ऑब्वियस सी बात है कि अपना जो एक्स है बेटा वो कहां पे होगा बोलो, मतलब यहाँ पे क्या x minus two is more than one और x minus two less than minus one. तो बेटा यहां से हो जाएगा एक्स मोर देन थ्री और यहां से बच्चों क्या हो जाएगा एक्स लेस देन वन, ठीक है ना। तो बेटा ये अपने पास क्या बन गया, यहाँ पे एक लाइन मैंने बना ली, तो बेटा ये अपना जाएगा एक से लेके तीन तक, है ना, और इससे बच्चों इस साइड में और आपका इस साइड में, ठीक है। अब दूसरा हमारे पास क्या है यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस तीन का मोड अंडर है ना बेटा, वन से ग्रेटर है। सेकंड हमारे पास क्या एक्स स्क्वायर माइनस तीन, ठीक है बेटा ये अपने पास वन से बड़ा है, तो ऑब्वियस सी बात अपने पास ये कहाँ पे जाएगा, इस नंबर लाइन के ऊपर, ये अपने पास बच्चों हो जाएगा टू से ज्यादा और चार, है ना, और बेटा माइनस टू से छोटा, ये हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। और तीसरा पार्ट हमारे पास यहाँ पे क्या है, x माइनस फोर का मोड, x माइनस फोर का जो मोड है वो बच्चों आपका दो से ज्यादा है, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास, मैं इसके लिए ये पेन यूज कर रहा हूं, ये बेटा अपने पास हो जाएगा छह से ज्यादा, छह ज्यादा बेटा, और जब x माइनस फोर है ना और माइनस टू से बेटा छोटा, यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अपने को देखो बेटा सीधी सी बात, अपने को क्या करना है, इन तीनों सेट्स का इंटरसेक्शन लेना ना, तो बेटा यहां से A intersection B intersection C, ये बच्चों यहां से क्या है देखो ऑब्वियस बात है यार, इसमें आपका यहाँ पे क्या ना, इस जगह पे आपका यहाँ पे जैसे ग्रीन वाले के लिए क्या आपका यहाँ पे इक्वल टू है, बाकी सभी के लिए होल है। तो इंटरसेक्शन पार्ट में यहाँ से क्या आएगा बोलो बेटा, इंटरसेक्शन पार्ट आपका एक तो यहां से लेके यहां तक का पार्ट और एक आपका यहां से लेके यहां तक का पार्ट, और फिर अपने पास यहां से क्या पूछा उसने, इसका कॉम्प्लीमेंट है ना, इसका कॉम्प्लीमेंट है, तो बेटा इसका कॉम्प्लीमेंट यहां से क्या आएगा बोलो बेटा, इसका कॉम्प्लीमेंट अपने पास यहां से जाएगा माइनस टू से लेके बेटा और आपका सिक्स तक, माइनस टू पे बेटा आपका ओपन आएगा, यहाँ पे सिक्स पे आपका क्लोज हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि माइनस टू बेटा इसमें इंक्लूड है, सॉरी माइनस टू इसमें बेटा, सॉरी सॉरी माइनस टू इसमें बेटा इंक्लूड नहीं है आपका, तो यहाँ पे ओपन और बेटा यहाँ पे, यहाँ पे होल आ जाएगा, ठीक है। अब उसने बोला बेटा इसके साथ इंटरसेक्शन विद द जेड, तो बेटा इसका जेड के साथ इंटरसेक्शन वो क्या जाएगा, all the inter all the integers in the interval minus two to six, तो बेटा माइनस टू से लेके सिक्स के अंदर इंटीजर्स कौन कौन से आ रहे हैं बोलो बेटा, वो हमारे पास आ जाएंगे माइनस का दो, माइनस का एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार और पांच, सिक्स बेटा यहाँ पे नहीं आएगा। सो दिस सेट कंटेन्स, ठीक है ना, मतलब A intersection B intersection C, इसका कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन जेड है ना बेटा, ये अपने पास ये है ना, it will contain this one, ठीक है। मतलब अपन इसको बोले ठीक है। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे क्या रहा है, this implies what we have, we have A intersection B intersection C complement intersection Z, ठीक है ना बेटा। इसके पास जो एलिमेंट्स आ रहे हैं वो कौन कौन से आ रहे हैं, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार और पांच, ठीक है। अब बच्चों यहां से क्या पूछा उसने, and Z is a set of all integers, ठीक है, and if the number of subset of this set is m then m by 64 will be, है ना। तो बेटा आपको पहले m निकालना है, फिर उसको 64 से आपको डिवाइड करना है। सो यहां से इसमें कितने आठ एलिमेंट है, सो यहाँ पे number of subsets m will be two power eight, तो टू पावर एट क्या हो जाएगा बेटा, 256। अपने फाइंड क्या करना है, m by 64, तो बेटा m by 64 यहां से क्या आएगा, 256 upon 64, so it becomes 4। तो बेटा इस सवाल का आंसर यहां से क्या बन गया, 4। So 4 will be the answer of this problem, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट वन बेटा, नेक्स्ट वन अपने पास क्या है, <clears throat> एक सेट अपने को ए दिया बच्चों, ठीक है, एक अपने को ए सेट दिया है। Then if the number of bijective functions from A to A, बच्चों यहां से अपने पास क्या है, 0 1 2 3 4 5 6 7 और 8। बेटा सेट ए से आपका सेट ए के अंदर आपका मैप अपन बना रहे हैं, ठीक है, ए से लेके ए के अंदर। यहाँ पे 0 1 2 3 4 5 6 7 और 8, ठीक है। Then if the number of bijective functions from A to A such that f of 1 plus f of 2 equals to 3 minus f of 3, तो मतलब बेटा यहां से अपने पास क्या है, f of 1 plus f of 2 plus f of 3 that is 3। बेटा आपको यहां से यहां ना आपको bijective 1 1 on to function लेके आने, 1 1 एंड ऑन टू, आपको बेटा 1 1 ऑन टू फंक्शंस की काउंटिंग करना है, और जिसके लिए क्या बन रहा हो आपका f of 1 plus f of 2 plus f of 3, है ना। बेटा इन नंबर्स के ऊपर जो फंक्शंस है उनकी वैल्यूज का सम क्या होना चाहिए, it should be 3, वो पक्का आपका 3 होना चाहिए बच्चों। तो वो 3 कब बनेगा बोलो, वो 3 कब होगा बेटा, जब मैं 1 2 3 को, इन तीनों को बेटा कहां मैप करा दूं, 0 1 2 पे मैप करा दूं। इन तीन को बेटा यहां 3 में मैप करा दें, भाई 1 2 पे जा रहा हो, 2 0 पे जा रहा हो, 3 1 पे जा रहा हो, मतलब अपने कहने का यहां से ना इस बात का भाव क्या बच्चों कहने का कि अपने पास ये तीनों जो एलिमेंट है ना वो 0 1 2 पे जाने चाहिए बस, ठीक है ना। तो यार ये तीन बेटा 3 पे जाएंगे, बाकी 1 2 3 4 5 7 ही है क्या, सॉरी सॉरी 7 एलिमेंट है यार, बेटा ये आपका आठवां एट नहीं है ना, सात तक ही है बेटा। एक दो तीन यहां पे जाएंगे, बाकी zero four five six seven ये बाकी बच्चों यहां पे जाएंगे ना, इस जगह पे जाएंगे आपका। तो अब बना लीजिए फंक्शंस, तीन को तीन पहुंचाने का तरीका थ्री फैक्टोरियल और इंटू बाकी पांच को इन पांच से पहुंचाने का वेज क्या हो जाएगा बेटा, एक को एक मिलना भाई, तो इंटू फाइव फैक्टोरियल। तो क्या आंसर बन जाएगा, three factorial into five factorial will be the answer. अब उसने पूछा है the number of bijective functions from A to A are m, तो बच्चों अपने पास एम यहां से क्या बन गया, पांच फैक्टोरियल एक सौ बीस, एक सौ बीस गुणा छह, तो क्या बन गया बच्चों सात सौ बीस। क्या बन गया बेटा, five factorial will be, five factorial बच्चों क्या आएगा, है ना, एक सौ बीस आएगा, और थ्री फैक्टोरियल क्या आएगा बच्चों, सिक्स आएगा, ठीक है। तो अब अपने को फाइंड करना है एम बाई सेवेंटी टू, तो बच्चों यहां से एम बाई सेवेंटी टू क्या हो गया बोलो, सात सौ बीस को अपन बहत्तर से डिवाइड करेंगे तो बेटा दस, तो बच्चों इस सवाल का आंसर क्या बन गया अपने पास दस। सो इस सवाल का बच्चों आंसर बन गया अपने पास टेन, ठीक है, ओके thank you. इसमें बेटा अपने पास क्या है, एक आपका ए सेट है, एक बी सेट है, ठीक है। एक सेट अपने पास ए, सॉरी ए बी और सी, और सेट बी बच्चों अपने पास क्या है, एक दो तीन और चार। Then the number of elements in the set C from A to B such that two बच्चों एफ ऑफ ए में आना चाहिए, मतलब टू क्या पक्का आएगा बच्चों, ये टू तो पक्का आएगा आपका। क्या पूछा आपसे कि कितने ऐसे वन वन फंक्शंस हैं जिसमें क्या है टू आपका एफ ऑफ ए की मैप के अंदर बच्चों हमेशा के लिए आ रहा है आपका। कहने की बात यहां से क्या टू तो पक्का ही आने वाला, हमेशा आने वाला है, ठीक है। और फंक्शन आपको क्या करना है बोलो बेटा, वन वन बनाने है। तो यार इसका ये तो फिक्स हो गया ना, इमेज के अंदर ये तो आने वाला आपका, ठीक है। तो इन तीन में से क्या कर लेंगे, फंक्शन वन वन है तो एक को एक ही मिलेगा, तो बाकी जो तीन बच गए ना, ये वाला ये वाला ये वाला, इन तीन में से दो छांट लेंगे आप, तो तीन में से दो छांट लिए, ठीक है। तो तीन में दो ये छांट लिए, एक ये वाला, तो तीन बन गए ना। अब इन तीन पे तीन को मैप करा दो, तो तीन पे इन तीन को मैप कराने का वेज क्या होगा, थ्री फैक्टोरियल। तो आंसर क्या बन गया, ये तीन, तीन गुणा ये छह, तो आंसर क्या बन गया बेटा अठारह। सो अठारह बच्चों सवाल का आपका आंसर बन जाएगा अठारह, ठीक है। नेक्स्ट नंबर फोर, फोर्थ नंबर बच्चों देखिएगा, the inverse of this function. तो आपको बच्चों पहले इसका इनवर्स निकालना है, तो y अपने पास क्या है, दस की पावर x माइनस दस की पावर माइनस एक्स अपॉन दस की पावर x प्लस दस की पावर माइनस एक्स। तो बेटा इसको यहां से अपन क्या लिखेंगे देखिएगा, y will be दस की पावर दो एक्स माइनस एक अपॉन दस की पावर दो एक्स प्लस एक। अब इसको मैं यहां पे लिख रहा हूं वन अपॉन वाई, तो वन अपॉन वाई बच्चों अपने पास बन जाएगा दस की पावर दो एक्स प्लस एक अपॉन दस की पावर दो एक्स माइनस एक। तो यहां से मैं लिख रहा हूं बच्चों one plus y upon one minus y. तो बच्चों ये यहां से अपने पास क्या बनेगा, एक से कट गया दो इंटू दस की पावर दो एक्स अपॉन दो। तो बच्चों ये आपका यहां से कट गया, ये बन गया दस की पावर दो एक्स। तो यहां से अपने पास दो एक्स क्या बन गया बेटा, log टेन बेस, ठीक है ना, और one plus y upon one minus का वाई, ठीक है। तो बेटा इसका इनवर्स क्या बन गया बोलो बेटा, इसका इनवर्स यहां से y क्या बन गया बोलो बेटा, इनवर्स फंक्शन क्या बन गया, one upon two into log ten base one plus x upon one minus x, ठीक है। तो बेटा ये आपका m बन गया यहाँ पे बस। तो m का मान यहाँ से क्या बन गया आपका, value of m will be two, ठीक है। तो बेटा टू का यहाँ से वैल्यू क्या आएगा, दो आ जाएगा सम, ठीक है। टू का यहाँ से वैल्यू क्या आएगा, दो। नेक्स्ट पांचवा सवाल देखिएगा, पांचवा सवाल देखिएगा अभी। If f is a function such that f of zero आपका टू है, f of one three है, और बच्चों ये आपका रूल दिया गया है, ठीक है ना, then f of पांच क्या होगा, f of x plus दो बराबर बच्चों यहाँ से अपने पास क्या है, दो गुणा f of x minus f of x plus एक। एफ ऑफ जीरो और वन तो दिया ही है, तो एक्स को भी वन रख देते हैं यार, नहीं एक्स को क्या करते हैं, जीरो पुट कर दें यार। तो जीरो पुट करने पे एफ ऑफ टू क्या आएगा बोलो, एक्स को मैं यहाँ पे जीरो रख रहा हूँ भाई, तो एफ ऑफ टू बराबर two into f of zero minus f of one. तो एफ ऑफ टू यहाँ से क्या आएगा, two into f of zero, तो two into two minus f of one का मान तीन है, तो बन गया एक बन गया, ठीक है। अब एक्स को बेटा यहाँ पे क्या कर दें अपन, वन पुट कर दें क्या, तो एक्स को वन पुट किया बेटा, तो यहाँ पे एफ ऑफ तीन बन जाएगा तुम्हारे पास, एफ ऑफ तीन will be दो गुणा एफ ऑफ एक माइनस एफ ऑफ दो बेटा, तो ये बन गया दो गुणा एफ ऑफ एक का मान क्या है, तीन है, और माइनस एफ ऑफ दो का मान बेटा यहाँ से क्या आपका, एफ ऑफ दो का मान आपका एक आ रहा है, तो ये बन गया पांच, ठीक है। अब अपने को फाइंड करना है एफ ऑफ पांच ना, तो एफ ऑफ चार निकालेंगे अभी यार। तो एक्स के लिए क्या करते हैं बोलो बेटा, एक्स के लिए अपन अभी दो पुट कर देंगे यहाँ पे, तो दो गुणा एफ ऑफ दो माइनस का एफ ऑफ तीन, तो दो गुणा एफ ऑफ दो का मान यहाँ से क्या बेटा एक है, एफ ऑफ तीन का मान माइनस सॉरी तीन पांच है ना, तो ये बन गया माइनस का तीन। अब एफ ऑफ पांच क्या निकालें बोलो बेटा, एक्स के लिए क्या पुट कर दें अभी यहाँ पे, तीन पुट कर दो यार, तीन पुट किया तो दो गुणा एफ ऑफ तीन माइनस एफ ऑफ चार, एफ ऑफ तीन का मान बेटा यहां से क्या आ रहा है पांच माइनस एफ ऑफ चार का मान यहां से ग्यारह माइनस का तीन, तो कंप्लीट सम करने पे क्या आंसर आपका आएगा थर्टीन आ गया। तो एफ ऑफ पांच will be thirteen, तो value of f of five will be thirteen. तो बेटा इस सवाल का आंसर यहाँ पे क्या बन गया अपने पास थर्टीन। तो बच्चों ये अपना Math-Chem का पेपर में आपका बारह बच्चों आज कंप्लीट होता है, ठीक है। Thank you very much, जय CLC, take care.
Hello everyone, आज हम पेपर सॉल्यूशन कर रहे हैं केमिस्ट्री का, Math-Chem का पेपर नंबर ट्वेल्व है, देखिएगा। और इसके अंदर आपको बता दें टॉपिक कौन कौन से आए हुए थे, आपको पता है आपने पेपर दिया है। एक तो था केमिकल इक्विलिब्रियम और दूसरा था एटॉमिक स्ट्रक्चर। देखो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। आपको देखा for the reaction S two plus I two change in two H I, ये एक आपको रिएक्शन दे रखी है। The standard free energy delta G naught greater than zero, the equilibrium constant would be. इस अभिक्रिया के लिए अगर मानक मुक्त ऊर्जा का मान ग्रेटर देन जीरो है तो साम्य स्थिरांक का क्या रिलेशन होगा? तो देखिएगा हम ये जानते हैं डेल्टा जी, चलिए नेक्स्ट पेज पे करते हैं। डेल्टा जी है, डेल्टा जी इक्वल टू होता है delta G naught plus R T L N Q, ये होता है। अब हमें इक्विलिब्रियम पे बात कर रहे हैं, एट इक्विलिब्रियम। अगर इक्विलिब्रियम के ऊपर हम देखेंगे तो इक्विलिब्रियम के ऊपर डेल्टा जी है, इसकी वैल्यू होती है जीरो। डेल्टा जी जीरो होता है, डेल्टा जी नॉट जीरो नहीं होता। तो यहाँ पे हम देखेंगे डेल्टा जी की वैल्यू जीरो रखा तो क्या गया हमारे पास में, delta G naught equal to minus R T L N Q को किसमें कन्वर्ट कर दो, इक्विलिब्रियम में के में, ठीक है। एल एन को लॉग में कन्वर्ट करते हैं तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। तो हम क्या लिखेंगे, delta G naught equal to minus two point three zero three R T log K लिख दिया यहाँ पे। अब यहाँ पे ये देखा delta G naught greater than zero, greater than zero कब होगा बेटा, अगर के की वैल्यू वन हो तब तो वैल्यू जीरो होगी, अगर वन से ज्यादा होगी तो ये वैल्यू नेगेटिव आएगी। तो हम ये जानते हैं के लेस देन अगर वन हो, के लेस देन वन हो तो के लेस देन वन होगा तो डेल्टा जी नॉट है उसकी वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो होगी, यानी उसकी वैल्यू कैसी आएगी, पॉजिटिव वैल्यू आएगी। क्लियर हुआ? तो देखिएगा यहाँ पे कौन सा होगा, तो यहाँ पे कौन सा हुआ, फोर्थ वाला ऑप्शन दे रखा है, जहां पर देखो ये फोर्थ वाला ऑप्शन के की वैल्यू वन से कम होती है तो वहां पर डेल्टा जी नॉट है वो क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट देखिए question number two, what is the unit of KP for the reaction. दी गई अभिक्रिया के लिए केपी की इकाई क्या होगी, यूनिट क्या होती है। देखो ये होता ना केपी के लिए बात करें तो केपी के लिए क्या होगा, एटीएम की पावर डेल्टा एनजी, ये होता है। डेल्टा एनजी क्या होता है, summation of N product minus summation of N reactant, only take taken gaseous species, केवल गैसियस स्पीसीज को लिया जाता है। Then delta G है, ये किसके बराबर होगा, summation of N product minus summation of N reactant. Product में गैस के मोल माइनस रिएक्टेंट में गैस के मोल। प्रोडक्ट में गैस के कितने मोल हो गए, एक तो मेथेन हुआ, एक दो हाइड्रोजन हो गए, कितना होगा थ्री। इधर देखोगे तो कितना होगा, सी एस टू भी गैस ले रखा, एस टू भी गैस है, कितना हो गया फाइव, तो कितनी वैल्यू आ गई माइनस टू। Then ATM है, इसकी पावर आप कितना लगाओगे माइनस टू। कौन सा हो गया सेकेंड ऑप्शन, क्लियर हुआ। फिर देखिए आगे नेक्स्ट है PCl5, PCl3 and Cl2 are the equilibrium at 500 Kelvin in a closed container and their concentration are, ये इसकी concentration given है आपको respectively. Value of Kc for this reaction, तो ये वाली रिएक्शन है, इसमें साम्यावस्था की सांद्रता ही दे रखी है, तो केसी की वैल्यू कैलकुलेट करना है। तो देखो केसी कैसे कैलकुलेट करोगे, केसी इक्वल टू प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, तो प्रोडक्ट में क्या होगा Cl3 है इसकी कंसंट्रेशन और Cl2 है इसकी कंसंट्रेशन आ जाएगी, अपॉन रिएक्टेंट के अंदर PCl5 है, PCl5 है, इसकी कंसंट्रेशन आएगी यहाँ पर। अब यहाँ पे देखो PCl3 है उसकी कंसंट्रेशन कितनी गिवन है, PCl3 है इसकी कंसंट्रेशन कितनी गिवन है 1.2 point two into ten to the power minus three, ये है 1.2 into ten to the power minus three. Chlorine की कंसंट्रेशन देखो आप, क्लोरीन की कंसंट्रेशन आपको कितनी गिवन है, ये भी कितनी है 1.2 point two into ten to the power minus three, one point two into ten to the power minus three, ये ना। और देखो PCl5 है इसकी कंसंट्रेशन कितनी है 0.8 into ten to the power minus three. Solve करना है, ये कैंसिल आउट हुआ, ठीक है। पॉइंट से मैंने पॉइंट को हटा लिया, फोर से डिवाइड करोगे तो क्या होगा, फोर टू जा एट और फोर थ्री जा ट्वेल्व, और इससे कैंसिल करोगे तो कितना होगा zero point six, zero point six multiply three कितना होगा one point eight into ten to the power minus three. तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया आपका, third one, one point eight into ten to the power minus three, ठीक है। कैसे यही होता है ना, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिएगा, K K A one, K A two and K A three are the respective ionization constant for the following reaction. ये एक रिएक्शन दे रखी है जिसके लिए आयनाइजेशन कांस्टेंट है, तो इनमें आपस में क्या रिलेशन है, तो देखो ये वाली फर्स्ट रिएक्शन, ये वाली सेकंड रिएक्शन है, इन दोनों रिएक्शन को मैं ऐड कर देता हूं तो ये वाली थर्ड रिएक्शन है, इसका फॉर्मेशन हो जाता है। ये होगा ना, फर्स्ट और सेकंड को ऐड किया तो देखो फर्स्ट में S two S, S two S आ गया, एच एस अपोजिट साइड में कैंसिल आउट हो गया, एच प्लस और H plus, two H plus, S two negative. तो थर्ड वाली इक्वेशन है, इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, थर्ड इक्वेशन का फॉर्मेशन मेरे पास में फर्स्ट प्लस सेकंड, इसको ऐड करने पर। और हमने ये पढ़ा था किसी भी कांस्टेंट में अगर आ, किसी भी रिजल्टेंट रिएक्शन का फॉर्मेशन स्टेप रिएक्शन से हो रहा हो तो जो ओवरऑल रिएक्शन है उसका जो कांस्टेंट होता है, जो ऊपर स्टेप रिएक्शन के कांस्टेंट है उनका प्रोडक्ट होता है। Then K three, K A three है वो किसके बराबर होगा, K A one into K A two, कौन सा आ गया फर्स्ट।
ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, next, in which of the following reaction the equilibrium remains unaffected on addition of small amount of argon at constant volume. Constant volume के ऊपर नियत आयतन पर सूक्ष्म मात्रा में अक्रिय गैस को मिलाया जाता है, तो हमें ये पता बेटा अगर वॉल्यूम चेंज नहीं होगा तो इक्विलिब्रियम पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे सभी से क्या रहेगा, अप्रभावित। Equilibrium will remains unaffected in all the three cases. ठीक है, तो उपरोक्त सभी साम्य अप्रभावित रहेंगे। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिएगा, in photoelectric effect the kinetic energy of photoelectrons increases linearly with the, प्रकाश विद्युत प्रभाव में प्रकाश इलेक्ट्रॉनिक की गतिज ऊर्जा निम्न के साथ में बढ़ती है। किसके साथ में इसकी गतिज ऊर्जा है वो बढ़ेगी? तो हमें पता है कि फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट में जो फोटो इलेक्ट्रॉन है उसकी काइनेटिक एनर्जी है वो किसके साथ में बढ़ती है, जो भी आपतित होने वाला प्रकाश है उसकी आवृत्ति के साथ में बढ़ती है। ये होता है ना, एच न्यू बराबर क्या होता है, S nu naught plus kinetic energy. तो किस पे इफेक्ट डालती है, न्यू के साथ में, यानी आवृत्ति के साथ में। ठीक है, आगे देखिएगा, Which of the following statement is not correct about the characteristic cathode rays? Cathode किरणों के गुणधर्मों के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये कैथोड से प्रारंभ होकर एनोड की तरफ जाती है, ये सही है। कैथोड रेज कैथोड से स्टार्ट होती दिखाई देती है, कहा जाती है एनोड की तरफ। बाह्य विद्युत अथवा चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में सीधी रेखा में गति करती है, ये भी सही है। कैथोड किरणों के गुणधर्म इलेक्ट्रोड पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करते, ये भी सही है। कैथोड किरणों के गुणधर्म कैथोड किरण नलिका में उपस्थित गैस की प्रकृति पर निर्भर करते हैं, नहीं, गैस की प्रकृति पर निर्भर नहीं करते। तो कौन सा होगा? फोर्थ। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिएगा, थ्योरेटिकल क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे chlorine exist in two isotopic form Cl37 and Cl35, but its average atomic mass is 35.5. This indicate the ratio of Cl37 and Cl35 in approximately. Chlorine के दो समस्थानिक है, क्लोरीन 37 और क्लोरीन 35 है, परंतु उनका औसत अनुभार कितना है 35.5। तो क्लोरीन 37 और क्लोरीन 35 का अनुपात क्या होगा? तो देखो हम ये मान लेते हैं क्लोरीन 37 है, वो मान लेते हैं कितना परसेंट है, एक्स परसेंट, एक्स या रेशियो में मान सकते हो। तो क्लोरीन 35 कौन सा हो गया, 100 माइनस एक्स, ये परसेंट आ गया। एवरेज कैलकुलेट किया तो एवरेज कितना 35.5, जिसमें क्लोरीन 37 वाला कितना है, क्लोरीन कितना परसेंट हो गए, एक्स परसेंट। क्लोरीन 37 वाला कितना परसेंट आ गया हमारे पास में, ये वाला तो दे रखा है एक्स परसेंट प्लस, या डायरेक्ट कर दो 100 माइनस क्या होगा 35 वाला एक्स अपॉन कितना हो गया 100। तो यहां से मैं क्या कर लेता हूं, एक्स परसेंट ये कैलकुलेट करते हैं और इसको कैलकुलेट करोगे आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट करोगे तो ये आता है 25%। ये 25% है जिसको हमने क्या मान रखा है क्लोरीन 37, और ये क्लोरीन 37 कितना परसेंट आ गया 25%। Then chlorine 35 है, क्लोरीन 35 ये कितना परसेंट हो गया 75%। तो इनका सिंपल रेशियो देखोगे क्या होगा 1 रेशियो 3, कौन सा हो गया थर्ड। ठीक है, नोट कर लीजिए इसको, आगे देखते हैं। देखिए the pair of ions having same electronic configuration is, आयनों का युग्म जिसमें इलेक्ट्रॉनिक अभिविन्यास समान होता है। पहले देखो क्रोमियम प्लस थ्री, क्रोमियम का कितना होता है 24, कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है three D five four S one. ये तो कब होता है जब क्रोमियम कौन से ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर होता है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर, लेकिन प्लस थ्री हो गया तो एक इलेक्ट्रॉन तो ये बाहर वाला चला जाएगा तो ये जीरो, दो इलेक्ट्रॉन अब यहां से जाएंगे तो यहां पे कितने इलेक्ट्रॉन बच गए आपके पास में three, three D three. F E plus three को आप देखोगे ये होता है ट्वेंटी सिक्स, क्या होगा three D six four S two होता है, तो दो इलेक्ट्रॉन एस से गए, एक इलेक्ट्रॉन एफ से गया, तो यहाँ पे आपके पास में कितने इलेक्ट्रॉन बच गए फाइव, तो ये तो मैच नहीं किया। फिर उसके बाद में हम ट्राई करते हैं नेक्स्ट के ऊपर, F E plus three, F E plus three का तो अभी हमने देखा कितना होगा three D five. Cobalt plus three के अंदर प्रेजेंट है, कोबाल्ट का एटॉमिक नंबर कितना होता है ट्वेंटी सेवन होता है। क्लियर हुआ? तो अगर ये एटॉमिक फॉर्म में प्रेजेंट है तब क्या होगा three D seven four S two, अब थ्री इलेक्ट्रॉन निकल गए, दो तो एस से निकल जाएंगे और एक डी से निकलेगा, क्या होगा थ्री डी सिक्स, ये भी मैच नहीं कर रहा। थर्ड पे आते हैं, एफ ई प्लस थ्री का हमने देखा कितना होता है three D five. M N plus two को आप देखते हो, एम एन का एटॉमिक नंबर कितना होता है ट्वेंटी फाइव, कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है three D five four S two, दो इलेक्ट्रॉन निकल गए तो कितना बच गया आपके पास में थ्री डी फाइव, तो ये मैच कर गया, कौन सा होगा थर्ड वाला। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, the ratio of the E by M value of a proton and an alpha particle is, proton और अल्फा के लिए ई बाई एम का अनुपात पूछा है, जैसे प्रोटॉन के लिए ये मान लेता हूं मैं, ये हो गया। अल्फा पार्टिकल क्या होता है डबल आयनाइज्ड हीलियम पार्टिकल होता है, ये हो गया। अब इसका ई बाई एम देखते हैं दोनों का ratio, charge one mass one, charge two mass कितने टाइम हो गया फोर टाइम, तो क्या हो गया टू रेशियो वन। ठीक है, तो कौन सा हो गया फर्स्ट वन, तो क्या आ गया आपके पास में टू रेशियो वन। नेक्स्ट देखिएगा, देखो ये देखिए, the wavelength of the third line of the Balmer series for a hydrogen atom, hydrogen परमाणु के लिए बामर श्रेणी की तीसरी रेखा की तरंग दैर्ध्य ज्ञात कीजिए। देखो बामर सीरीज है, बामर, बामर के लिए बामर सीरीज है, बामर कौन से होते हैं, पहला लाइमन दूसरा बामर, कितनी वैल्यू होगी टू। इसकी थर्ड लाइन, तो थर्ड लाइन इसकी मतलब क्या होगा, ये टू है तो इसके बाद में थर्ड लाइन, फर्स्ट लाइन कहां से आएगी थर्ड से, सेकंड लाइन कहां से आएगी फोर से, और थर्ड लाइन कहां से आएगी फाइव से। तो यहाँ पे एन टू है, इसकी वैल्यू आपके पास में कितनी होगी फाइव। तो मेरे पास में क्या होगा one upon lambda equal to R H लिख दो या आर जेड स्क्वायर लिख देता हूं मैं। हाइड्रोजन एटम है उसके लिए हाइड्रोजन, अ, जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी one, one upon N one square minus one upon N two square ये होगा। Then one upon lambda equal to R, ये टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और फाइव का स्क्वायर कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, ये हुआ। सॉल्व करो, one upon lambda equal to क्या होगा आर, एलसीएम लोगे तो कितना होगा हंड्रेड, ये कितना हो गया twenty one, then lambda equal to क्या होगा hundred upon twenty one R, hundred upon twenty one R. बस ये ध्यान में रखना बेटा, ये वाला फॉर्मूला होता है one upon lambda equal to R Z square one upon N one square minus one upon N two square. और यहां पर एन वन ही किसको रिप्रेजेंट करता है, सीरीज को रिप्रेजेंट करता है, और एन टू किसको रिप्रेजेंट करता है, उस सीरीज में कौन से सेल से लाइन आ रही है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिएगा, देखो the correct set of quantum number for the unpaired electron of chlorine atom can be, chlorine परमाणु के अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के लिए क्वांटम संख्याओं का सही समुच्चय हो सकता है, कौन सा हो सकता है? देखो क्लोरीन एटॉमिक नंबर कितना होता है सेवेंटी, अनपेड इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हो तो क्या होगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P five, ये वाला अनपेड इलेक्ट्रॉन इसके। तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी होगी आपके पास में थ्री, एल की वैल्यू यहाँ पे कितनी होगी, पी के लिए कितनी होती है वन, तो एम की वैल्यू आपके पास में minus one two zero two plus one ये हो सकती है, और स्पिन तो प्लस माइनस हाफ हो सकती है। तो किसके अंदर पॉसिबल हो रहा है, थर्ड वाले के अंदर पॉसिबल हो रहा है, कौन सा हो सकता है, तो ये वाला ही पॉसिबल हो सकता है बस। क्लियर हुआ? आगे देखिएगा, the equilibrium for the reaction N two plus three S two change in two N S three will shift to the product side when, अभिक्रिया दे रखी है, इसके लिए साम्य उत्पाद दिशा में विस्थापित होता है जब, कब विस्थापित होगा? देखो ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में बिफोर इक्विलिब्रियम और आफ्टर इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम ये मानते हैं। अब देखो यहां पर फॉरवर्ड डायरेक्शन में कब जाएगा, रिएक्टेंट प्रोडक्ट की साइड में कब जाएगा, जब ये वाली कंडीशन हो, देखो ये वाली कंडीशन होती है तब तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाता है, ये वाली कंडीशन हो तब क्या होगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में आएगा। It means ये वाली कंडीशन बता रहे, अगर ये कंडीशन दे रखी है तब कहां पर जाता है वो, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। अगर ये दे रखा होता तो कहां पर जाता है, बैकवर्ड डायरेक्शन में जाता है। अब यहां पर कौन से डायरेक्शन में, उत्पाद की दिशा में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में कब जाएगा, जब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू और Q के अंदर Q की वैल्यू क्या रह जाती है, कम, तो कौन सा होगा, Q is greater than, uh, Q is less than KP, तब फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। ठीक है, ये दे रखा है for the reaction S2 plus I2 change in 2HI, equilibrium constant KP depends on the, आपको ये पता है साम्य स्थिरांक केपी या केसीओ सिर्फ एक चीज पे डिपेंड करता है, किसके ऊपर, टेम्परेचर पे। तो कौन सा होगा, टेम्परेचर, तापमान। ठीक है, अब देखिए आगे, निम्न में से कौन सा ग्राफ ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया को दर्शाता है? Which of the following graph represent an exothermic reaction? Exothermic reaction के लिए इनमें से कौन सा है, देखिए बनाते हैं। एल एन के और वन बाई टी के बीच में ग्राफ है। देखो क्या होता है, K equal to A E to the power minus delta H upon R T, heat of reaction है एंथैल्पी। हम ये करते हैं L N K equal to L N A minus delta H upon R T, ये आ गया, लॉग लिया तो क्लियर हुआ। L N K versus one by T, इसके बीच में ग्राफ प्लॉट करना है। ठीक है, लेकिन आपको रिएक्शन कैसी दे रखी है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो डेल्टा एच आर है, हीट ऑफ रिएक्शन है, वो कौन सी होगी, एक्सोथर्मिक, तो इसकी वैल्यू क्या रखनी पड़ेगी आपको, नेगेटिव। तो आपके पास में क्या आएगा, L N K equal to L N A plus delta H R upon R T, ये आ गया। ग्राफ इसके बीच में प्लॉट करना है, ये होगा y equal to C plus M X, ये हो गया, ये आ गया। तो C plus M x है, उसका ग्राफ कैसा आता है, देखो ये वाला ग्राफ होगा, एल एन के, के पी है जो यहाँ पे वन बाई टी, सी आ गया, इंटरसेप्ट आ गया, it means origin point से स्टार्ट नहीं होगा, ऊपर से स्टार्ट होगा। एम एक्स होता वो क्या होता है, straight line in upper direction, तो ये वाला ग्राफ आएगा। ठीक है, तो ये वाला ग्राफ किसके अंदर दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन के अंदर, यह फोर्थ ऑप्शन में।
देखिए फोर्थ ऑप्शन के अंदर, ठीक है। देखो, in which of the following system will the equilibrium be shifted to the right if the volume is increased at constant temperature. निम्न में से किस साम्य के लिए नियत तापमान पर आयतन बढ़ाने पर साम्य दाईं तरफ विस्थापित होगा, यानी प्रोडक्ट की साइड में जाएगा। देखो प्रेशर और वॉल्यूम एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। आपने क्या किया, वॉल्यूम बढ़ाया है, वॉल्यूम बढ़ाओगे तो प्रेशर क्या हो जाता है, डिक्रीज। प्रेशर बढ़ाने पर equilibrium shifted towards more number of moles, अधिक मोल्स की तरफ शिफ्ट होता है, लेकिन यहाँ पे प्रेशर डिक्रीज किया, प्रेशर क्या किया यहाँ पे, सॉरी प्रेशर को इंक्रीज करने पे क्या होता है, इक्विलिब्रियम शिफ्टेड किधर शिफ्ट होता है, लेसर नंबर ऑफ मोल्स की तरफ। दाब बढ़ाने पर साम्य होता है कम मोलों की तरफ विस्थापित हो जाता है, तो दाब कम करने पर किधर जाएगा, अधिक मोलों की तरफ जाएगा, ठीक है, अधिक मोलों की तरफ जाएगा तो पहले वाले में तो मोल क्या है, इक्वल, दूसरी साइड में देखो यहाँ पे मोल क्या हो गए, कम, दाब बढ़ाने पे क्या होता है, कम मोलों की तरफ जाता है। लेकिन यहां पर आप क्या कर रहे हो, आयतन बढ़ा रहे हो, इसका मतलब दाब क्या कर रहे हो आप, कम कर रहे हो, तो कौन सा हो गया, यहां पर देखो एक मोल है, यहाँ पे कितना है, दो, तो दाब कम कर रहे हो तो दाब करने पर किधर जाएगा, कम मोलों की तरफ। कौन सा हो गया, थर्ड वन। निम्न अभिक्रिया पर ध्यान दीजिए, देखो which of the following is correct, कौन सा करेक्ट है। अब देखो वो इधर की तीन इक्वेशन है, इन दोनों इक्वेशन से ये लास्ट वाली इक्वेशन का फॉर्मेशन हम कर लेते हैं। कैसे किया देखो, सी एच फोर सेकंड के अंदर सेम डायरेक्शन में, वाटर इन दोनों को जोड़ने पे बन रहा है, इधर CO2 इधर CO2, 3S2 S2, ये होगा CO से CO cancel out. It means third वाली इक्वेशन है, इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ आपके पास में, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को ऐड करने पर। और जब भी किसी ओवरऑल रिएक्शन का फॉर्मेशन स्टेप रिएक्शन को ऐड करने पे होता है तो उसका रिजल्टेंट कांस्टेंट होता है, उन सबका प्रोडक्ट होगा। तो K3 है वो किसके इक्वल आ गया मेरे पास में, K1 into K2, कौन सा हो गया, थर्ड, ठीक है। अब देखो when pressure is applied to the equilibrium system ice और वाटर का है, which of the following will happen. साम्य नियत, साम्य पर साम्य निकाय, ये देखा आपको साम्य निकाय, बर्फ जो किसमें जा रही है, S2 पर, दाब आरोपित करने पर निम्न घटित होगा। देखो आइस और S2O ये लिक्विड, हम ये जानते हैं आइस में केज लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसके कारण उसका वॉल्यूम ज्यादा होता है, इसका वॉल्यूम ज्यादा होगा, मोर वॉल्यूम, वाटर का क्या होता है, लेस वॉल्यूम। और दाब बढ़ाने पर, दाब आरोपित करने पर साम्य होता है कम मोलों की तरफ जाता है, और अगर इस टाइप का फिजिकल इक्विलिब्रियम हो, भौतिक साम्य होता है, तो वो कम आयतन की तरफ शिफ्ट होता है, तो ये किधर जाएगा, वाटर की तरफ, यानी यहां पर क्या होगा, अधिक जल का निर्माण होगा, ठीक है, तो क्या बनेगा, अधिक जल का निर्माण होगा। क्लियर हुआ? नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा तथा परमाणु क्रमांक के मध्य सही ग्राफ का निरूपण है। The graphical representation of energy of electron and atomic number is, कौन सा रिप्रेजेंटेशन सही है? देखो ये होता है E equal to minus thirteen point six Z square upon N square. तो y इक्वल टू क्या होगा? माइनस एम एक्स। इसका मतलब नेगेटिव क्वाड्रेंट में क्या होगा? स्ट्रेट लाइन। कौन सा ग्राफ होता है? फोर्थ वाला। ठीक है, आगे देखिए, लिथियम प्लस टू आयन के लिए सेकेंड सेल और फिफ्थ सेल है, इसकी रेडियस का क्या रेशियो होगा? तो रेडियस रेशियो देखो r इक्वल टू, ये हम जानते हैं आर वन हाइड्रोजन लिख देता हूं मैं, into N square upon Z, ये होता है। तो यहां पे देखो लिथियम सेम एटम है, सेकंड सेल के लिए बात कर रखा है और कौन से के लिए बात कर रखा है? फिफ्थ सेल के लिए। तो एन टू डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होगा ना, तो ये क्या टू का स्क्वायर कितना होगा? फोर, और फाइव का स्क्वायर कितना होगा? Twenty five. सिंपल सा रेडियस का formula r equal to point five two nine भी लिख सकते हैं, आर वन हाइड्रोजन, क्योंकि जो कांस्टेंट वैल्यू होती है वो हाइड्रोजन के फर्स्ट सेल के इक्वल ही होती है। तो एन स्क्वायर अपॉन जेड क्या हुआ? Four ratio twenty five. आगे देखिए, according to Bohr theory the radius r and velocity v of an electron vary with increasing principal quantum number n s. Bohr सिद्धांत के अनुसार एक इलेक्ट्रॉन के लिए मुख्य क्वांटम संख्या का मान बढ़ने पर इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या और वेग होगा। तो यहां पे त्रिज्या और वेग क्या होगा? सेल के त्रिज्या और वेग है, इसकी बात कर रहे हैं। तो यहां पे देखो r equal to R one hydrogen N square upon Z. दूसरा देखो v इक्वल टू ये होता V one hydrogen Z upon N. मुख्य क्वांटम संख्या का मान बढ़ता है तो मुख्य क्वांटम संख्या n होती है, n बढ़ने के साथ साथ में r है इसकी वैल्यू तो बढ़ेगी, लेकिन यहां पर n बढ़ेगा तो वेलोसिटी इसकी वैल्यू क्या होगी? डिक्रीज। इसका मतलब मुख्य क्वांटम नंबर बढ़ने पर रेडियस तो बढ़ती है और उसकी वेलोसिटी है वो डिक्रीज होती है। क्लियर हुआ? आगे देखिएगा, third line of Balmer series is produced by which transition in spectrum of hydrogen atom. तो हाइड्रोजन परमाणु स्पेक्ट्रम में किस संक्रमण से बामर श्रेणी की तीसरी रेखा प्राप्त होती है? बेटा पहला होता है लाइमन, ये होता है लाइमन, दूसरा क्या होता है बामर, n इक्वल टू क्या हो गया यहाँ पे टू, फर्स्ट लाइन यहां से आएगी, सेकंड यहां से आएगी, थर्ड यहां से आएगी, तो ये वाला थर्ड सेल हो गया, ये वाला फोर्थ सेल होगा, ये वाला क्या होगा फाइव सेल। ठीक है, तो ये फर्स्ट लाइन है, ये सेकंड लाइन, और बात किसकी कर रही है थर्ड लाइन की, तो क्या होगा फाइव टू टू। ठीक है।
आगे देखिएगा, What is the ratio of the de Broglie wavelength of electron accelerated through 200 volt and 50 volt? जब इलेक्ट्रॉनों को 200 वोल्ट और 50 वोल्ट द्वारा त्वरित किया जाए तो डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का अनुपात क्या होगा? तो देखो ये होता है lambda equal to h upon root two m q V लिख सकते हो, ठीक है। तो यहां पे वोल्टेज के ये वाला क्या होता है, इनवर्स होता है। तो lambda one upon lambda two क्या होगा, फिफ्टी अपॉन टू हंड्रेड, ये होगा ना फिफ्टी अपॉन टू हंड्रेड, तो कितना होगा, जीरो से जीरो वन बाई फोर, तो क्या होगा वन रेशो टू, क्लियर हो? तो ये आ गया वन रेशो टू। नेक्स्ट देखते हैं, देखो which orbital is represent by the complete wave function psi 420, पूर्ण तरंग फलन साई 420 द्वारा कौन सा कक्षक निरूपित होता है? तो देखो तरंग फलन ये बताती है एन, एल और एम की वैल्यू को बताती है। तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी होगी 4, एल की वैल्यू कितनी होगी 2 और एम की वैल्यू कितनी होगी 0। तो 4 तो क्वांटम नंबर हो गया, एल की वैल्यू 0 किसके लिए होती है डी, और ये होता है डी जेड स्क्वायर, यानी क्या होगा इसके अंदर 4d, ठीक है। अब डी को अलग कैटेगराइज नहीं कर रहा तो हम क्या मानेंगे 4d। आगे देखिए, if uncertainty in position and momentum are equal then uncertainty in velocities, यदि स्थिति और संवेग में अनिश्चितता समान हो तो वेग में अनिश्चितता ज्ञात कीजिए। क्या होता है हाइजेनबर्ग का uncertainty principle, delta x plus delta p किसके बराबर होता है, एच अपॉन फोर पाई, इसके इक्वल होता है। अब यहां पे देखो इसने क्या कहा, स्थिति और संवेग, संवेग दोनों में अनिश्चितता क्या है बराबर, तो डेल्टा एक्स की जगह मैं क्या लिख सकता हूं डेल्टा पी, तो लिखेंगे तो क्या लिख दो आप delta p square equal to h upon four pi. Delta p है वो किसके बराबर होगा, एम डेल्टा we है इसके बराबर होगा, तो मैं क्या लिख सकता हूं m square delta v square equal to क्या होगा एच अपॉन फोर पाई, इसके इक्वल आ गए। Then delta we square किसके बराबर होगा h upon four pi m square, इसके बराबर होगा। तो यहां से डेल्टा we देखोगे तो इसका रूट लोगे, रूट लिया तो देखो क्या बच गया आपके पास में, रूट में h upon four pi m square, तो वन बाई फोर का कितना होगा टू, एम स्क्वायर का क्या होगा एम एच अपॉन पाई, कौन सा होगा one upon two m root h upon pi.
सेकंड वन, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, the ratio between kinetic energy and the total energy of the electron of hydrogen atom according to Bohr's model. Bohr model के अनुसार हाइड्रोजन परमाणु की गतिज ऊर्जा और कुल ऊर्जा का अनुपात क्या होता है? तो बेटा गतिज ऊर्जा और कुल ऊर्जा है वो परिमाण में तो समान होती है, जिनके अंदर विपरीत होती है। क्या होती है? वन रेशियो माइनस वन, ठीक है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा परमाणु सम इलेक्ट्रॉनिक है? सम इलेक्ट्रॉनिक कौन से होते हैं? जहां पे इलेक्ट्रॉन्स के नंबर सेम होते हैं, उसको हम क्या बोल देते हैं? सम इलेक्ट्रॉनिक। तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक क्या होगा? सॉरी, सम न्यूट्रॉनिक, जहां पर न्यूट्रॉन्स के नंबर, इलेक्ट्रॉनिक पूछा, आइसो न्यूट्रॉनिक पूछा तो इलेक्ट्रॉन्स के नंबर नहीं, न्यूट्रॉन के नंबर इक्वल होंगे। तो आइसो न्यूट्रॉनिक, आइसो न्यूट्रॉनिक, तो यहां पे क्या होगा? Same neutron, same number of neutron या इक्वल नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, ये होता है। तो न्यूट्रॉन किसके इक्वल होता है? ए माइनस जेड के इक्वल होता है। फर्स्ट वाले के अंदर देखो कितना आ रहा है, सिक्स कार्बन फोर्टीन, तो कितना डिफरेंस आ गया यहाँ पे? न्यूट्रॉन के नंबर ए माइनस जेड के आपके पास में कितना हो गया? आठ। सेवन नाइट्रोजन फिफ्टीन, तो फिफ्टीन माइनस सेवन यहाँ पे भी कितना हो गया? एट। नाइन फ्लोरीन सेवनटीन, तो यहाँ पे भी कितने हो गए? एट। तो फर्स्ट वाले के अंदर ही न्यूट्रॉन के नंबर क्या मिल रहे हैं आपको? इक्वल। तो जहां पे न्यूट्रॉन के नंबर इक्वल होते हैं उसको हम क्या बोल देते हैं? आइसो न्यूट्रॉनिक। आगे देखिएगा, for the manufacture of ammonia by the reaction N2 plus 3S2 change in 2NH3 plus 22 kilocalorie, the favorable condition are. तो देखो निम्न अभिक्रिया में अमोनिया के निर्माण के लिए निम्न में से कौन सी शर्त अमोनिया निर्माण के पक्ष में है, कौन सी अमोनिया को फेवर करती है? तो यहां पे ये अभिक्रिया आपको दे रखी है N2 plus 3H2 change in 2NH3 और प्लस में दे रखा है प्रोडक्ट के साथ में निकलने वाली एनर्जी एक्सोथर्मिक प्रोसेस को बताती है, यानी डेल्टा एस की वैल्यू क्या होगी? नेगेटिव। और अगर एक्सोथर्मिक प्रोसेस है तो टेम्परेचर की फेवरेबल कंडीशन होती है लो टेम्परेचर, तो यहाँ पे टेम्परेचर क्या होना चाहिए? Low temperature. अब प्रेशर की कंडीशन, प्रेशर इंक्रीज करने पे इक्विलिब्रियम किधर जाता है? लेसर नंबर ऑफ मोल की तरफ शिफ्ट हो जाता है। यहाँ पे कितने मोल है? फोर, और यहाँ पे कितने मोल है? टू, तो ये वाला लेस मोल है, तो प्रेशर को इंक्रीज आपने किया तो लेसर मोल की तरफ इक्विलिब्रियम शिफ्ट हो जाएगा। तो क्या होगी? लो टेम्परेचर और high pressure, low temperature and high pressure कौन से में आ रहा है? सेकंड वन में, ठीक है। आगे देखिएगा, इन ए थ्री थ्री ए ये रिएक्शन दे रखी है, ये ए थ्री है गैस है, ये किसमें जा रहा है, थ्री ए में। The initial concentration of A three is a mole per litre, T equal to zero time पे ये कितना ए, ये कितना होगा zero. If X is degree of dissociation of A three, the total number of moles at equilibrium will be. ये अभिक्रिया दे रखी है, ए थ्री प्रारंभिक सांद्रता ये है, ठीक है, और ए थ्री की वियोजन की मात्रा है एक्स, तो साम्यावस्था पर कुल मोलों की संख्या क्या होगी? तो यहाँ पे देखो क्या होगा, इक्विलिब्रियम पे बात कर रहे हैं तो ये क्या होगा, ए माइनस ए एक्स होगा, तो ये कितना बनेगा, थ्री ए एक्स बनेगा। ये तो ना स्टोइकियोमेट्री के अकॉर्डिंग करोगे। तो टोटल मोल पूछा है, समेशन एन पूछा है, टोटल मोल सबको ऐड करो, A minus A X plus three A X, तो ऐड किया कितना होगा, ए प्लस टू ए एक्स, ये आ गया। क्लियर हुआ? आगे देखो, कौन सी अभिक्रिया के लिए केपी और केसी का मान इक्वल होता है? केपी और केसी ये होता है KP equal to KC RT की power delta NG, delta NG और प्रोडक्ट के, प्रोडक्ट के मोल माइनस रिएक्टेंट के मोल, गैसियस मोल लेना, तो इसकी वैल्यू अगर जीरो होगी तो वहां पर क्या होगा, केपी किसके इक्वल होगा, केसी के। यहाँ पे देखो, यहाँ पे टू मोल है, यहाँ पे थ्री मोल इक्वल नहीं है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे इक्वल नहीं है, यहाँ पे टू मोल है, यहाँ पे टू मोल है, इक्वल है। तो जहां पर डेल्टा एनजी इसकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो, वहां पर केपी और केसी दोनों इक्वल होते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, आगे देखिए, केपी तथा के, केसी के मध्य संबंध दिया जाता है। We know that relationship between KP and KC, what would the value of delta NG for the reaction? तो डेल्टा एनजी की वैल्यू क्या होगी? डेल्टा एनजी होता है summation of N product minus summation of N reactant, लेकिन सिर्फ किसको लेना आपको, गैस को लेना है। प्रोडक्ट है उसके अंदर गैस के कितने मोल गिवन आपको, टू, रिएक्टेंट है उसमें गैस के मोल कितने हो गए, जीरो, तो आपकी वैल्यू कितनी आ गई, टू। ठीक है, आगे देखिएगा, फोर डी एक्स वाई कक्षा के लिए कोणीय नोडों की संख्या क्या होगी? एंगुलर नोड, एंगुलर नोड किसके बराबर होते हैं, एजीमुथल क्वांटम नंबर के लिए, और एजीमुथल क्वांटम नंबर एस के लिए होती है जीरो, एस के लिए कितनी मानते हो आप, जीरो। और बात करें पी की, पी के लिए वैल्यू कितनी होती है, पी के लिए वैल्यू होगी वन और डी के लिए कितनी वैल्यू होती है, टू, तो कितनी वैल्यू होगी इसके लिए, टू। ठीक है, देखिएगा आगे, तीसरे कोष से संबंधित कुल कक्षकों की संख्या होगी। The total number of orbitals associate with third shell. Third shell में क्या होता है? एस भी होता है, पी भी होता है, डी भी होता है, या डायरेक्ट एन स्क्वायर की इक्वल भी मान सकते हो। एस में कितना ऑर्बिटल होता है? 1, पी में कितने होते हैं? 3, और डी में कितने होते हैं? 5। तो टोटल नंबर कितने हो गए? 9। ठीक है, देखो आगे, When in sample of hydrogen atom, the electron jump from the n equal to 2 to 1 state, the number of spectral line emitted is. Hydrogen परमाणु के नमूने में इलेक्ट्रॉन n बराबर 4 से n बराबर 1 में संक्रमण करता है, तो उत्सर्जित स्पेक्ट्रमी रेखाओं की संख्या क्या होगी? तो टोटल स्पेक्ट्रमी लाइन क्या होती है? n2 minus n1, या फर्स्ट सेल के लिए आप तो डायरेक्ट ये भी कर सकते हो, फर्स्ट सेल के अंदर आता है तो n into n plus one divide by two, इससे भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये कितना होगा, सॉरी पूरा ही लिख देते हैं, स्पेक्ट्रल लाइन n माइनस वन होगा, n two minus n one, n two minus n one plus one divide by two. तो एन वन इसकी वैल्यू आपके पास में कितनी आ रही है? 1 आ रही है, तो 1 से 1 कैंसिल आउट, यहां पर वैल्यू क्या होगी? 1। तो ये भी लिख सकते हो n into n minus one divide by two, यही तो फॉर्मूला बना। एन कहां से आ रहा है? 4 से, तो 4 माइनस 1 डिवाइड बाई 2, तो कितना होगा? 12 बाई 2। तो स्पेक्ट्रम में रेखाएं कितनी होगी? 6। ठीक है, कैसे भी कर सकते हो आप। फर्स्ट सेल के अंदर आता तो एन वन की वैल्यू कितनी रख लेते हैं हम? 1, तो 1 से 1 कैंसिल आउट, तो ये वाला फॉर्मूला बन गया, इसमें भी रख सकते हो आप, एक ही बात है। अब देखो, a reaction at equilibrium involving 2 mole each of PCl5, PCl3 and Cl2 is maintained at 250 degree centigrade and a total pressure of 3 atm. The value of Kp is 250 पर अभिक्रिया दे रखी PCl5, PCl3 और Cl2, साम्य पर PCl5, PCl3 तथा Cl2 प्रत्येक के 2 मोल उपस्थित हैं तथा कुल साम्य दाब 3 एटीएम हो, तो Kp का मान क्या होगा? तो देखो Kp इक्वल टू क्या होता है, N2 की पावर B अपॉन N1 की power A total pressure upon total mole delta Ng। अब देखो N2, PCl3 और Cl2 कितने मोल है प्रत्येक के? 2, PCl5 का भी कितना है? 2 है। कुल दाब आपके पास में कितना दे रखा है? 3, टोटल मोल कितने हो गए? 6। ये हुआ, ये हुआ 2 से 2, 2 से 2 कैंसिल आउट, तो कितनी वैल्यू आ गई? 1। तो केपी की वैल्यू यहां पे आपके पास कितनी आ रही है? 1। ठीक है, The equilibrium constant Kp for the reaction PCl5 change in PCl3 plus Cl2 is 16. If the volume of the container is reduced to one half its original volume, the value of Kp for the reaction at the same temperature will be in same unit. तो देखो PCl5 और PCl3 और Cl2 में जा रहा है, जहां पर Kp की वैल्यू क्या है, 16 है। तो अगर वास्तविक आयतन का आधा कर दिया जाए पात्र का आयतन, तो Kp पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। Kp सिर्फ और सिर्फ किसके साथ में चेंज होता है? टेम्परेचर के साथ में। तो यहां पर भी Kp उसकी वैल्यू कितनी रहेगी आपके पास? 16। ठीक है। In the de Broglie wavelength of the fourth Bohr orbit of hydrogen atom is 4 angstrom, the circumference of the orbit will be. Hydrogen परमाणु के चौथे बोर कक्षा की डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य 4 एंगस्ट्रॉम है, तो कक्षा की परिधि क्या होगी? परिधि क्या होता है? 2 पाई आर. किसके बराबर होता है? N lambda. किसकी बात कर रखा, कौन से में? चौथे बोर कक्षा की, फोर्थ में। लैम्डा का मान कितना है यहाँ पर? 4। एंगस्ट्रॉम में ही पूछा तो कितना हो गया? 16। ठीक है, आगे देखिए 4.5 mole each of hydrogen and iodine heated in a uh, sealed 10 liter vessel at equilibrium 3 mole of HI were found at the equilibrium constant 4। 10 litre के बंद पात्र में हाइड्रोजन तथा आयोडीन प्रत्येक के 4.5 मोल लिए जाते हैं, तो साम्य पर HI के 3 मोल प्राप्त होते हैं, तो निम्न का साम्य स्थिरांक क्या होगा? देखो क्या दे रखा है, H2 plus I2 किसके अंदर कन्वर्ट हो रहा है? 2HI में। T equal to 0 time पे इसका कितना है? 4.5, इसका भी कितना है? 4.5, ये कितना हो गया? 0। ये इसकी स्टोइकियोमेट्री है। फिर देखो इक्विलिब्रियम पे बात करेंगे, ये कितना डिसोसिएट होगा x, ये कितना डिसोसिएट हुआ x, तो इसका कितना फॉर्मेशन हुआ 2x, और वो 2x किसके बराबर आपको दे रखा है? 3 के बराबर। Then x किस, कितना आ गया? 1.5, तो इसे 1.5 माइनस करोगे कितना हो गया? 3, इसका भी कितना हुआ? 3, और इसका भी कितना आ गया? 3 है। 2x किसके बराबर होगा? ये 3 के बराबर। ठीक है, तो साम्य स्थिरांक की बात करूं तो जैसे बेटा यहां पर आप बात कर रहे हैं हम, डेल्टा एन है उसकी वैल्यू क्या आ रही है? जीरो वैल्यू आ रही है। क्लियर हो गया? डेल्टा एन की वैल्यू कितनी होगी? जीरो। तो डायरेक्ट आप मोल के टर्म्स में इसको लिख सकते हो। तो यहाँ पे कितना हो गया? 3, ये वाला कितना हुआ? 3 अपॉन 3 इंटू 3, तो केसी उसकी वैल्यू कितनी आ गई आपके पास? 1। क्लियर हुआ? आगे देखिएगा, फॉर द रिएक्शन, ये रिएक्शन दे रखा है, the partial pressure CO and CO2 are 2 and 4 ATM respectively at equilibrium, the KP of the reaction is. अभिक्रिया के लिए CO और CO2 का आंशिक दाब साम्यावस्था पर क्रमशः 2 और 4 एटीएम है, तो अभिक्रिया के लिए केपी क्या होगा? तो देखो केपी क्या होता है, KP equal to partial pressure of product, सिर्फ गैस को लेना, पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2। और यहां पर देखो क्या दे रखा है, CO और CO2, CO का कितना दे रखा है 2 और CO2 का कितना दे रखा है 4, तो 2 इंटू टू अपॉन फोर कितना हो गया 1। ठीक है, आगे देखिएगा, देखिए 5F कक्षक में कुल त्रिज्यीय तथा कोणीय नोडों की संख्या कितनी होगी? What is the total number of radial and angular node present in five F orbital? देखो रेडियल नोड, रेडियल नोड है वो कितना होता है N minus L minus one. Angular node है, एंगुलर नोड है वो हमारा किसके बराबर होता है, एल के बराबर। तो यहां पे देखो ये वाली वैल्यू टोटल देखोगे तो टोटल पूछा आपको, दोनों को सम करो तो किसके बराबर होगा, एन माइनस वन के इक्वल होगा। एन की वैल्यू कितनी दे रखी है फाइव माइनस वन, तो टोटल नोड हमारे पास में कितने आ रहे 4। तो ये था आपका पेपर और आई होप सो आपने अच्छे से पेपर को अटेम्प्ट किया होगा, लगभग सभी क्वेश्चन आपके सही रहे होंगे। ठीक है, तो अच्छे से तैयारी करते रहिएगा और अच्छे से टेस्ट है उनकी देते रहिएगा, कहीं पर कोई घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो अच्छे से तैयारी अपनी मेंटेन रखिएगा। All the very best.